नमस्कार। छोटे छोटे कदमों से सुरक्षा कवच। आज संसार भर में कोविड एक ऐसी समस्या है जिसका समाधान हम सब ढूंढ रहे हैं। इस समस्या के लिए हम सब अपनी सुरक्षा के प्रावधान कर रहे हैं। कोविड से बचने के उपाय हम सबको पता है, मगर उसके लिए क्या कदम अपनाने चाहिए उस पर आज एक छोटी सी कोशिश हो रही है कि हम ऐसे छोटे-छोटे कदम लेकर अपने आप को सुरक्षित करें, अपने आसपास एक सुरक्षा कवच बनाएं। सिर्फ खुद सुरक्षित न रहें, मगर हमारे अपनों को, हमारे आसपास जो लोग हैं उनके लिए भी एक सुरक्षा कवच बनाएं। आइए इसी पर चर्चा करते हैं आज। आज हमारे साथ डॉक्टर मोहित गुप्ता और ब्रह्मा कुमारी सिस्टर शिवानी हैं। आप दोनों का स्वागत है।
ओम शांति।
ओम शांति।
पहली चीज जो मैं पूछना चाहता हूँ डॉक्टर मोहित आपसे कि ये जो कॉमन सी अंडरस्टैंडिंग है कि भाई अच्छा हमें सुरक्षित रखना है, मगर इसमें भी हम देखते हैं कि कुछ विभ्रांतियां हैं, कुछ मिथ्स हैं और कुछ चीजें फैक्ट्स हैं, मगर इतना ज्यादा हमारे पास इंफॉर्मेशन हो रहा है जिसकी वजह से हम मिथ्स और फैक्ट्स को अलग नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसे में आप क्या बताना चाहते हैं लोगों को, हमारे दोस्तों को, कि ये सिंपल फैक्ट्स हमें याद रखने हैं, इन मिथ्स को हमें बस्ट करना है?
श्रीनिधि भाई, एक बहुत सुंदर जो जरूरी स्टेप है आज हमारे सामने वो है कि कोविड का अर्ली रिकॉग्निशन। सिंपल स्टेप में सबसे पहला इंपॉर्टेंट स्टेप है कि क्या हम बीमारी को जल्दी पहचान पाते हैं, उसके प्रति हम लोग अलर्ट रह पाते हैं। अगर हम ऐसा रह पाते हैं तो हम बीमारी की तरफ, उसको रोकने की तरफ एक पहला कदम उठा सकते हैं। आज मैं समस्त लोगों को यही बताना चाहूंगा कि अगर आज के समय में अगर हमको हल्का किसी भी प्रकार का बुखार आता है, कोई अनयूजुअल सी खांसी आती है, कभी-कभी हमारा सांस फूलता है या एक्सट्रीम लेवल की थकावट होती है, और इस प्रकार के कोई भी सिम्टम हमको आते हैं, अगर हमारा टेस्ट सडनली चला जाता है, स्मेल सडनली चली जाती है, तो ऐसे समय पर हमको बहुत अलर्ट रहकर समझना है कि कहीं ना कहीं कोविड का हमारे ऊपर प्रहार हुआ है। अक्सर हमारे पास कॉल आते हैं कि डॉक्टर साहब हमको थोड़ा सा बुखार चल रहा था, हल्की सी खांसी चल रही थी। ये थोड़ा सा बुखार और हल्की सी खांसी आज के समय में कोविड ही हो सकती है। ये बहुत आवश्यक है और ये अलर्टनेस मिस होने के कारण हम कोविड को भूल जाते हैं, घर का इलाज चालू कर देते हैं और जब बीमारी बढ़ जाती है तो हम लोग डॉक्टर को कांटेक्ट करते हैं। और यही नहीं, ये जो पीरियड जाता है इस पे हम स्वयं इन्फेक्ट होकर कितने लोगों को इन्फेक्ट कर देते हैं, ये एक सोचनीय विषय है, ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का विषय है। इसलिए आज हम सबको जो पहला स्टेप उठाना है वो है अर्ली रिकग्निशन। सजग रहिए, अलर्ट रहिए, ये बहुत आवश्यक है। कोई भी बुखार आज के समय में कोविड हो सकता है, कोई भी लॉस ऑफ टेस्ट और स्मेल ये कोविड हो सकता है, इसका बहुत स्पेसिफिक ये साइन है। तो अगर हम फर्स्ट स्टेप ये उठाते हैं तो अर्ली रिकग्निशन जो है that is the first step to spreading prevention, उसको रोकने के लिए, स्वयं के प्रति इलाज करने के लिए और अनेकों अनेक जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, एक चेन है ना, अब देखिए ये एक चेन है, हम सब चेन में बंधे हुए हैं। हमारी चेन में सबसे पहले हमारा परिवार है, परिवार के सदस्य हैं और परिवार के सदस्यों के साथ फिर हमारे मित्र हैं, हमारा वर्क प्लेस है जहां पर हम कांटेक्ट में आते हैं। और ये इतनी फास्ट स्प्रेड करता है कि अगर हम इसको रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे या लेट रिकॉग्नाइज करेंगे तब तक हम ये दूसरों को दे चुके होंगे। तो हम तो शायद फिर भी निकल जाएं, लेकिन अगर कोई बुजुर्ग व्यक्ति है, कोई कोमॉर्बिड कंडीशंस के साथ व्यक्ति है जिसको हाइपरटेंशन है, डायबिटीज है, ज्यादा उम्र है, एयरवे डिजीजेज हैं, ऐसी मल्टीपल कोमॉर्बिड कंडीशंस हैं, वो लोगों को अगर हमने कोविड दिया या उनको कोरोना की बीमारी हो जाती है तो उनमें कॉम्प्लिकेशंस के रेट बहुत हाई होते हैं। इसलिए फर्स्ट स्टेप है सजगता, alertness is very very important, early identification करना। और अगर हम इन छह बातों का, पांच बातों का हम ध्यान रखेंगे तो हम फास्ट स्टेप ले सकते हैं इसको रोकने के लिए।
जी, ये जो बात आप कह रहे थे मैं अक्सर सुनता भी हूँ, कल परसों ही हमने किसी से बात सुनी, कोई घर में खराश होती है गले में तो लोग कहते हैं नहीं कल रात को हमने दही खा लिया था, हमने कुछ ऐसा खा लिया था जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। तो आ, क्या ये छोटी चीजों को भी इग्नोर नहीं करना है? अगर हमें लग रहा है कुछ भी थोड़ा भी हल्का सिम्टम है तो फिर हमें डॉक्टर से बात कर लेनी चाहिए, ये कहना चाहते हैं आप?
ये जो शब्द आपने बोले कि दही खा लिया था और बर्फ हमने ले लिया या ठंडा ले लिया, ये हमें रोज सुनने को मिलते हैं। लेकिन देखिए कि नॉर्मल व्यक्ति को भी खराश होती है और वो जनरली उसको इग्नोर करता है, लेकिन ऐसी खराश जो परसिस्टेंट है, जो हमको कहीं ना कहीं हमारी अटेंशन को ड्रॉ कर रही है, जो नॉर्मली हमको नहीं होती है, वो कोविड का साइन हो सकता है। इसलिए आज के समय में ओवर डायग्नोज करना और ओवर प्रोटेक्शन करना ये हार्म नहीं है, ये समझदारी का कार्य है। ऐसे समय पे अगर कोई भी बात हो तो उसमें क्या बात है, आप अपने आप को आइसोलेट कर लीजिए, इलाज करिए, मास्किंग स्टार्ट कर दीजिए और टेस्टिंग कराइए। थोड़े समय में रूल आउट होके मैक्सिमम ये होगा कि वो नेगेटिव आएगा और आप बाहर आ सकते हैं। लेकिन अगर हमने इसको इग्नोर किया और ये पॉजिटिव निकला तो किस तरह का नुकसान आप पहुंचा रहे हैं ये हमारी कल्पना से भी बाहर है और इसका असर आज हम संपूर्ण विश्व पर देख रहे हैं।
जी, जब आप ये बात कह रहे थे, जैसे समझे अगर घर में किसी एक व्यक्ति को कुछ सिम्टम डेवलप हो जाता है तो क्या वो घर के अंदर मास्क पहन के चलना फिरना शुरू करे, ये सही है?
देखिए, दो चीजें, इसके दो एस्पेक्ट्स हैं। जैसे ही किसी व्यक्ति को टिपिकल सिम्टम है, उस व्यक्ति को बाकी सब लोगों के कांटेक्ट में आने से अपने आप को अलग कर देना चाहिए, जिसको आइसोलेशन कहते हैं। अगर मास्क पहनकर भी हम लोग कांटेक्ट में आते हैं तो ये ठीक नहीं है, क्योंकि मास्क 100% प्रोटेक्शन नहीं देता, नियरली 95 टू 99% प्रोटेक्शन देता है।
जी।
हम 100 कैसे कर सकते हैं? जब हम मास्किंग के साथ डिस्टेंसिंग भी रखें। और अगर हम अपने आप को आइसोलेट कर लेते हैं तो अपने लिए भी अच्छा कर रहे हैं और उनके लिए भी हम लोग अच्छा कर रहे हैं। तो अपने आप को बिल्कुल आइसोलेट करना ये समझदारी है, उनके कॉन्टैक्ट में ना आना ये बहुत बहुत बड़ी समझदारी है। तो मास्क पहने और दूसरे लोग भी मास्क पहने। तीन गलतियां हम लोग करते हैं और ये तीन थॉट्स को सब लोग आप देखिए, मुझे ये तो मेरे फैमिली मेंबर्स हैं, उनसे मुझे कोरोना क्यों होगा, ये तो मेरे मित्र हैं, इनसे मुझे कोरोना क्यों होगा, इनके साथ मैं रोज खाना खाता हूं, इनसे मुझे कोरोना क्यों होगा। ये गलत है। कोरोना किसी भी चीज को नहीं देखता, वो केवल देखता है हमारे मिलियो को। तो इसलिए जैसे ही हमको ये सिम्टम आए, आइसोलेट कर लीजिए, मास्क कर लीजिए, और आप ही नहीं, घर के सब लोगों को मास्क पहनकर ही घूमना है। ये बहुत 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 आवश्यक है, इसको आप समझिए। आपके पास मास्क से बड़ा टूल कोई भी इस वक्त, कोई भी दवाई से ज्यादा पावरफुल नहीं है।
जैसे आप कह रहे थे कि कुछ चीजें हमें नेसेसरी स्टेप्स के रूप में ये ऐसे हमें करने हैं, तुरंत करने हैं, तो आप कुछ ऐसे पॉइंट आउट कर सकते हैं कि ये नेसेसरी स्टेप्स हम कर लें अपने आप को सुरक्षित करने के लिए?
देखिए, जब भी ऐसे सिम्टम डायग्नोज होते हैं या हमको लगता है, तो सबसे पहले हमको क्या कराना चाहिए, आइसोलेट करके हमको ट्रीटमेंट स्टार्ट करना है। और ट्रीटमेंट की बहुत डिफाइंड प्रोटोकॉल्स हैं और सेफ प्रोटोकॉल्स हैं। तो मैक्सिमम क्या होगा, क्योंकि जब हम टेस्ट कराते हैं तो टेस्ट के बाद हमको लगता है कि भाई आरटीपीसीआर की रिपोर्ट तो दो दिन, तीन दिन, चार दिन में आएगी, तब तक तो हम वैसे ही इलाज कर लेते हैं। तो ऐसे समय पर आप रैपिड एंटीजन का उपयोग कर सकते हैं। रैपिड एंटीजन अगर पॉजिटिव आता है तो कोविड प्रूव हो जाता है, लेकिन अगर रैपिड एंटीजन नेगेटिव आता है तो आरटीपीसीआर कराना बहुत जरूरी है। और इसी समय में आपको अपने आप को कोविड पॉजिटिव मानकर ट्रीटमेंट को स्टार्ट कर देना है। डिसएडवांटेज क्या है? डिसएडवांटेज कोई भी नहीं है। मैक्सिमम अगर कोविड नेगेटिव है तो वो दवाइयां आप लेंगे तो वो आपकी सेफ्टी के लिए है, उसमें कोई भी आपको नुकसान या साइड इफेक्ट नहीं होगा। लेकिन अगर पॉजिटिव निकलता है तो आपने वो तीन चार दिन का जो पीरियड है उसको पॉजिटिवली यूज किया और बीमारी पर गहरा रूप से प्रहार किया। तो सबसे पहले प्रॉपर टेस्टिंग और right start of the treatment, इसके साथ आइसोलेशन कर लीजिए अपने आप को। घर की वेंटिलेशन, जिस कमरे में आप हैं उसको वेंटिलेट करिए, और भोजन को प्रॉपर तरीके से अच्छा भोजन खाना, प्रोटीन्स लेना, इसी प्रकार से गर्म पानी लेना, पदार्थ इस प्रकार से लीजिए, तो ये बहुत आवश्यक है। अलग-अलग जो थ्योरीज हैं कि काढ़ा ले सकते हैं, गर्म मिल्क ले सकते हैं, हल्दी का मिल्क ले सकते हैं, गार्गल्स कर सकते हैं, स्टीम कर सकते हैं, ये बहुत जरूरी है। और थर्ड और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थी, जो हम सबको करनी है, जो हमारे लिए इजी भी है और हमारे लिए बिल्कुल एक बिल्कुल कह सकते हैं जैसे तीर की तरह काम करेगी, वो है प्रॉपर मॉनिटरिंग। इन चार बातों को आप समझिए। चार बातें कौन सी हैं कि डे ऑफ इलनेस, जैसे ही आपको सिम्टम आते हैं आप फटाफट एक कॉपी पेन लीजिए, उस पर डे ऑफ इलनेस को डाल दीजिए और डे ऑफ इलनेस के साथ अपने टेम्परेचर को मेजर करिए, मेरे को कितना बुखार आया, और तीसरा किस टाइम पर मुझे आया, किस टाइम पर आया, और चौथा हमारी ऑक्सीजन सैचुरेशन क्या है। वेरी इंपॉर्टेंट। ये पल्स ऑक्सीमीटर एक सस्ती सी मशीन है, आप इसको मंगवा सकते हैं, रख सकते हैं। इन चार बातों को आप मेजर करिए, डेट है, टाइम है, बुखार कितना है और सैचुरेशन कितनी है, और हर चार घंटे में हमको ये मॉनिटरिंग करनी है अगर पॉसिबल है, नहीं तो छह घंटे में जरूर करनी है।
क्योंकि यही ट्रेंड है जो हमको आगे फर्स्ट गियर से सेकंड गियर में डालने के लिए हमको गाइड करेगा। हम ये मिस्टेक कर देते हैं, बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं, हमने मेजर नहीं किया या गलत तरीके से मेजर किया और हम ऐसे लोगों को खो रहे हैं। तो मेरी आपसे विनती है, मेरी आपसे विनम्र निवेदन है कि केवल ये चार चीजों को आप अपने साथ मॉनिटर करिए। आप बहुत बहुत बड़ा स्टेप ले रहे हैं। दवाइयां तो आप ले ही रहे हैं, लेकिन इस मॉनिटरिंग को करेंगे तो इस मॉनिटरिंग को करके आप अलर्ट रह सकते हैं। और इस मॉनिटरिंग के बाद कुछ ऐसी बातें होती हैं जिसपे हमको सडनली अलर्ट हो जाना है। वो कौन सी हैं? वो बातें हैं, अगर हमारा बुखार लगातार टूट नहीं रहा है, बहुत तेज बुखार जा रहा है, एक दिन हो गए, दो दिन, तीन दिन, और दवाइयों लेने के बाद भी चार पांच दिन बाद ये बुखार आता चला जा रहा है। दूसरा, अगर हमारी ऑक्सीजन सैचुरेशन कम हो रही है, यानी 97, 98 से 94 को टच करती है, 93 को टच करती है, ये इंडिकेशन है कि हमको सेकंड गियर पर जाना है, तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करना है। हमारे पास फोन आते हैं कि डॉक्टर साहब सैचुरेशन 80 हो गई है, 70 हो गई है, इस समय पर हम क्या करें? आपको स्वयं आप अपने डॉक्टर हैं, आप इस चीज को मॉनिटर करें और जैसे ही वो टच करे तुरंत एग्रेसिव स्टेप लें। और तीसरा, कोई भी ऐसा सिम्टम आपको लगता है, अनईजीनेस होती है, सांस फूलता है, आपको लगता है मुझे कंफर्टेबल फीलिंग नहीं है, तो भी ये इंडिकेशन है कि हमको डॉक्टर को कंसल्ट करके सेकंड स्टेज पर जरूरी तरीके से जाना है। तो ये सिंपल स्टेप्स हैं, कोई बड़ी चीज इसमें नहीं है। हर व्यक्ति, अनपढ़ व्यक्ति भी कर सकता है, हम घर पर बैठे भी कर सकते हैं, लेकिन इस चार्ट को बनाते हैं तो हम कोविड को प्रॉपर तरीके से मॉनिटर करके उसके ऊपर विजय प्राप्त कर सकते हैं।
जी, जब आप आइसोलेशन की बात कर रहे थे कि जब कोई व्यक्ति अपने आप को आइसोलेट करता है उस समय पर मैनेज करने के तरीके क्या होने चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि अब परिवार में है, अब वो हमारे सामने ही बीमार पड़े हैं तो चलो हम कमरे में जाके ही भोजन दे देंगे उनको, आ, हर दिन जाकर हम ही उनको चेक करें, ये सब कुछ करने के बारे में भी लोग सोचते हैं। ऐसे में आप उनको क्या कहेंगे, केयर कैसा होना चाहिए आइसोलेशन में?
देखिए, आप पहली बात तो ये समझिए कि ये टेम्परेरी आइसोलेशन है, ये परमानेंट आइसोलेशन नहीं है। और दूसरा, ये केवल फिजिकल आइसोलेशन है, आप मन से आइसोलेटेड थोड़ी ना है। और आज के समय में तो हमारे पास टेक्नोलॉजीज हैं, हमारे पास अलग-अलग साधन हैं, तो किस प्रकार के आइसोलेशन है? ये तो हमारी एक मनोस्थिति हमने बना ली है कि भाई हम उनसे मिल नहीं पा रहे हैं। आज से पहले भी तो ऐसा होता था जब हमारे पास मोबाइल नहीं होते थे, टेक्नोलॉजी नहीं होते थे, तो हम पाँच पाँच छः छः घंटे या दस दस दिन बाहर चले जाते थे, तो क्या हम आइसोलेट हो जाते थे? आप आराम से कमरे में रहें, इंजॉय करें, म्यूजिक सुने, लेकिन भोजन आपके पास वहीं आए, आपके कपड़े अलग धुलें, आप सफाई रखें। आप ऐसा करके किसी के ऊपर नहीं, सर्व विश्व के ऊपर उपकार कर रहे हैं। आप कोरोना को कह रहे हैं कि भाई बाहर रहो, अंदर आने की जरूरत नहीं है। और ऐसे समय पर पढ़कर कई लोग देखते हैं वो लोनली हो जाएंगे, बात नहीं करेंगे। अरे आराम से बात करें, एक दूसरे से इंटरेक्ट करें, लेकिन नॉन कोविड बात करें।
और नॉन कोविड व्हाट्सएप देखें, पूरे दिन इंफॉर्मेशन है, कोविड है, ये हुआ, अलग-अलग व्हाट्सएप आएंगे कि डॉक्टर साहब इस थेरेपी को करें करें, अरे कुछ नहीं करना। आप आराम से जो म्यूजिक आपको सुनना है, जो पॉजिटिव चीजें आपको करनी है, अच्छे भजन सुनने हैं, अच्छे स्क्रिप्चर्स पढ़ने हैं, कुछ और आपको जो खुशी देता है, आनंद देता है, वो कार्य आप करें। अपने रचनात्मक जो बचपन के जो हमारी चीजें होती तो उनको बाहर लेकर आए और अपने मित्रों से, परिवार वालों से और ज्यादा जुड़ें और उन्हें बोलें कि मैं ठीक हूं, मैं बिल्कुल बढ़िया हूं और मैं जल्दी बाहर होकर आऊंगा। और ये दो चार पांच दस दिन बाद आपको पता भी नहीं लगेगा कि कैसे उड़ जाएंगे। तो ये सिंपल टूल्स हैं जो हम लोग कर सकते हैं। लेकिन इस सब में एक्सेसरी जो केयर है, पानी लेना है, रेगुलर पानी सिप्स लेने हैं, हाइड्रेट करना है, भोजन का ध्यान रखना है, इसका बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि शरीर और मन दोनों का ध्यान रखना बहुत आवश्यक है।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मैं समझता हूँ जो आपने आउटलाइन दिया है कि हमें क्या करने की आवश्यकता है, मैं समझता हूँ कि बहुत सारे हमारे जो साथी हैं, अगर कोविड इन्फेक्शन होता भी है तो उनको एक हैंड होल्डिंग की जरूरत है। मैं समझता हूँ इस कार्यक्रम में हम वो भी प्रोवाइड करेंगे कि भाई आपको हाथ पकड़कर, उंगली पकड़कर, कदम बाय कदम, स्टेप बाय स्टेप आपको ले जाएंगे कि आप अपने प्रोटेक्शन को बिल्ड करें। मैं वापस आपके पास आऊंगा। हमारे साथ ब्रह्मा कुमारी सिस्टर शिवानी है। दीदी, आपसे ये बात पूछना चाहता हूँ कि जैसे डॉक्टर मोहित ये बात कह रहे थे कि हम अपनी एक दिनचर्या बनाएं, हम सुबह से लेके शाम तक क्या करेंगे, तो अचानक जब ये रूटीन हमारा टूटता है, जब हमें कुछ करना नहीं है, हम कमरे के अंदर आइसोलेट हो गए हैं, तो ज्यादातर लोगों में देखने को मिलता है कि लोग सल्क कर जाते हैं, लेजी हो जाते हैं, सुबह उठने का टाइम बदल जाता है, अरे कर, उठ के करना भी क्या है, ऐसा हो जाता है। तो हर चीज में एक ढील सी आ जाती है। तो ऐसे में आप क्या सोचते हैं, क्या असर होता है इसका व्यक्ति के मन पर जब ऐसे लाइफस्टाइल में चेंज हो जाता है, भले वो कुछ दिनों के लिए ही सही, बट ये बहुत सारे लोग फेस कर रहे हैं अभी।
जीवन की कोई भी परिस्थिति का सामना करने के लिए मन की स्थिति सही होना बहुत जरूरी है। You know, परिस्थिति का सामना यहाँ नहीं होता, सबसे पहले परिस्थिति का सामना यहाँ किया जाता है। जैसे ही हमें पहला सिम्टम होता है, जैसे डॉक्टर मोहित भैया ने बताया, हमें अपने संस्कारों को चेक करना है और हमें अपनी सोच को चेक करना है। जैसे बहुत अच्छे से हमें आज समझ में आया कि अगर हम वो पहली खराश जो थोड़ी अनकंफर्टेबल है, पहला वो थोड़ा सा 99 बुखार, उसमें अगर बहाने नहीं बनाते, ये बहाने हम एक्चुअली किसको बना रहे होते हैं? ये हम खुद को भी बना रहे होते हैं और एक दूसरे को भी बना रहे होते हैं। क्योंकि पिछले इस एक महीने में हमने बहुत सारे ये देखे हैं, बहुत सारे परिवारों में ये देखा है। तो अपने संस्कारों की चेकिंग करते हैं कि मेरी सोच को भी मुझे चेंज करना है इस परिस्थिति का सामना करने के लिए। डरना नहीं है कि मुझे ना हो जाए, तो पहले वो अगर हमारे घर में किसी को नहीं है तो फिर पैनिक की थॉट्स क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। कई बार हम एक दूसरे को बोलते हैं मास्क पहन लो, हाथ धो लो, लेकिन साथ में एक लाइन जोड़ते जाते हैं, मास्क पहनो नहीं तो कोविड हो जाएगा, हाथ धो लो नहीं तो कोविड हो जाएगा, ये करो नहीं तो। अब हर लाइन में ये बोलने की जरूरत नहीं होती है किसी को कि कोविड हो जाएगा। You see it's a programming that is happening, we have to be very careful. जैसे हमारे बाहर का एक एक कदम, एक एक कदम जो हमने अभी सुना और समझा ना, बहुत छोटे हैं ना कदम, लेकिन बहुत पावरफुल हैं। इसी तरह हमारी सोच का एक एक कदम, बहुत छोटा सा कदम है, सही सोच, लेकिन ये भी एक बहुत बड़ा सुरक्षा कवच हमें बनाता है। तो अगर हमारे घर में किसी को कोई लक्षण नहीं है तो फिर फियर और पैनिक क्यों क्रिएट किया जा रहा है? सबसे पहले वहां अपनी सोच को चेक करना है। सब कहते हैं देश में इतना है, अंडरस्टैंडेबल, समझ में आ रहा है, लेकिन देश में कितना है और देश की पॉपुलेशन कितनी है? 130 करोड़ से ज्यादा हमारी पॉपुलेशन है और कुछ लाखों घरों के अंदर किसी एक को कोविड है। वहां पर जिनको है वो अगर कहें कि हमें डर लग रहा है, चिंता हो रही है, वो भी थोड़ी देर के लिए ओके फाइन, परिस्थिति का सामना कर रहे हैं। वैसे तो उनको भी, जैसे मोहित भैया ने बताया ना, अपने मन को खुश रखकर, हैप्पी रहकर, अच्छा पढ़कर, वो उस बीमारी को फेस करते हुए भी पॉजिटिव रह सकते हैं। बहुत हैं जो इस बीमारी के इलाज के दौरान अपने लाइफस्टाइल को बड़ा अच्छा बना लिया, जो पहले नहीं बनाया था, और फिर वो ये कहते हैं कोविड तो चला गया, लेकिन इस लाइफस्टाइल को मैंने पकड़ के रखना। It's a way of facing the situation. तो अगर हम ये भी अभी इस समय माने कि लाखों घरों में है, लेकिन लाखों ही घरों में है ना, तो लाखों घरों को अगर हम इस समय एक सेकेंड परमिशन देते हैं कि लाखों घर चिंता क्रिएट कर सकते हैं, लाखों घर डर क्रिएट कर सकते हैं, अगर हमें उतना भी परमिशन देना है। बाकी 130 करोड़ घर क्या कर रहे हैं? अगर वो 130 करोड़ मन जो अपने माइंड को अगर काम रखेंगे, स्टेबल रखेंगे, पॉजिटिव रखेंगे, वाइब्रेशन उन लाखों मन के ऊपर प्रभाव डालेगी। उन लाखों का जो इलाज कर रहे हैं, दिन रात अथक होकर कैसे कैसे सीन का सामना कर रहे हैं। कल मुझे किसी ने कहा हॉस्पिटल से, कहता है आप कभी देखो वो जो भैया जो एम्बुलेंस चलाते हैं, वो आज एक दिन में कितनी डेड बॉडीज, कितने शव उठाने पड़ रहे हैं, इसका इन पर क्या इम्पैक्ट आने वाला है। सो you see, वो लोग, इन सब के ऊपर हम 130 करोड़ मन का प्रभाव पड़ता है। तो उन लाखों को फिर भी परमिशन दो डर और चिंता की। हम सब क्यों डर और चिंता की थॉट्स क्रिएट कर रहे हैं? ये हमारा पहला कदम होना चाहिए कि हम शांत, स्थिर, निडर रहें। हम घर में बंद हैं, कोविड अंदर नहीं आ सकता ज्यादातर तो, लेकिन हमारी जिम्मेवारी है सही सोचकर उन लाखों मन को शक्ति देना। हम सबको पता है कलेक्टिव थॉट्स का कितनी पावर होती है, लेकिन हम करोड़ों मन सिर्फ उन बातों को सुनकर देखकर डर क्रिएट कर रहे हैं। So that is our first step कि अगर मेरे घर में किसी को नहीं है, मेरी सोच क्या होनी चाहिए? शांत, स्थिर, निडर, अपने आप को पॉजिटिविटी से फ्लड कर दे। वही पॉजिटिव बातें सुने, पॉजिटिव सीन्स देखे, positive meditation, scripture studying, spiritual study भर दे। जब करोड़ों करोड़ों मन पॉजिटिव होंगे ना, तो लाखों मन को बहुत शक्ति मिलती है और जो इलाज कर रहे हैं, सेवा कर रहे हैं, उनको बहुत बल मिलता है। Otherwise we have created a vibration of panic in the country, and this panic is not good for the situation. It's not good for the situation. ये देश की वाइब्रेशनल एनर्जी को डाउन लेकर जा रहे हैं हम। देश की वाइब्रेशनल एनर्जी को ऊपर लेके जाना है। देश की वाइब्रेशनल एनर्जी हीलिंग की होनी चाहिए इस समय, और हमें पता है कि हीलिंग का मन कैसा होना चाहिए। तो सबसे पहली सोच, जिनके घर में कुछ नहीं है, कोई सीन नहीं है, जो मोहित भैया ने बताया वो सारे स्टेप्स का ध्यान रखेंगे, साथ में यहाँ ध्यान रखेंगे every thought has to be right, every thought has to be right. Second, जैसे मोहित भैया ने बताया, किसी के घर में पहला सिम्टम, अब सोच केयरलेसनेस की नहीं। क्या हो रहा है जब हम किसी से कहते हैं ना आपको 99 बुखार है, आप आइसोलेट हो जाइए, तो पता है क्या कहते हैं, इतना वहम करने की जरूरत नहीं है, इस मौसम में ज्यादातर मुझे इतना हो जाता है। तो वो दूसरे को ज्ञान देते हैं कि इतना ये तो वहम है, इतना एक्स्ट्रा कॉशियस नहीं होना। There is a difference. इस समय एक्स्ट्रा कॉशियस होना इज बेटर देन केयरलेस होना। इट्स बेटर ना, हम एक्स्ट्रा कॉशियस हो गए, हम एक कमरे में बैठ गए, अच्छा है ना, चार पांच दिन बैठ जाओ अलग कमरे में। वैसे तो हमेशा कहते रहते हैं I need my room, I need my space, बहाना ले लो, बैठ जाओ। It's better to be cautious than to be careless. तो केयरलेस के संस्कार को खत्म करना है। ओवर कॉशियस होना सेफ्टी है, केयरलेस होना डेंजर फॉर सो मेनी। तो वो हमारा सेकेंड स्टेप है कि मेरी सोच कैसी होनी चाहिए। अगर वो फैमिली मेंबर नहीं वो अवेयरनेस ला रहा, तो फैमिली में किसी और को स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा। You know, so one member, we need one member in every family. हर परिवार में एक सदस्य होना चाहिए जो बिल्कुल ये अवेयरनेस, सतर्कता, अलर्टनेस के रहे, हर एक की चेकिंग हो रही है एंड स्ट्रिक्ट हो जाए कि आइसोलेशन मीन्स आइसोलेशन। उस पे झगड़े होने दो, उस पे चिल्लाने दो, उनको कुछ भी बोलने दो। One person has to be very strict. तो ये जो हमारी सोच है ना, लेकिन जैसे ही अब आइसोलेट करें तो पैनिक ना क्रिएट कर दे साथ में, उसकी तो जरूरत नहीं थी, उल्टा शुक्रिया करें This is what we been sharing with everybody. शुक्रिया करो, अरे परमात्मा आपका कितना शुक्रिया, मुझे शुरू में ही पता चल गया, मुझे शुरू के ही 99 में पता चल गया, मैं आपका कितना कितना शुक्रिया करो। मुझे परिवार के सदस्य का शुक्रिया करना चाहिए कि मुझे मेरे पहले साइन में आइसोलेट कर दिया, क्योंकि जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि इसमें तो कुछ भी नहीं है, ये तो हम बहुत जल्दी फिनिश कर लेंगे। सो हमें कितने शुक्रिया गाने चाहिए। It's all a thought. अगर हम केयरलेस होंगे, शिकायत करेंगे, वाइब्रेशन डाउन, शुक्रिया करेंगे, केयरफुल होंगे, वाइब्रेशन अप, एंड ऑब्वियसली उसमें हमारी प्रोटेक्शन है। तो हर कदम पर सोच सही, सोच सही, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर जैसे आपने कहा अगर आइसोलेशन में होते हैं तो दिनचर्या फिक्स करना बहुत इंपॉर्टेंट है। वो वाली दिनचर्या फिक्स कीजिए जो सालों से करना चाहते थे, लेकिन हमेशा कहते थे काम की वजह से नहीं हो पाती, परिवार की जिम्मेवारी की वजह से नहीं हो पाती, एंड वो सच था, बहुत सारी हमारे पास जिम्मेवारियां हैं। तो उस समय हम अपने लिए जो हम जानते थे कि हम हेल्दी लाइफस्टाइल है, सही समय पर सोना, सही समय पर उठना, उठकर मेडिटेशन करना, अगर और थोड़ा ठीक फील हो रहा है थोड़ा सा ब्रीदिंग एक्सरसाइज करना, और अच्छा थोड़ा फील हो रहा है कमरे में थोड़ा सा वॉक कर लेना, बाहर नहीं जा सकते लेकिन हम अपने 6000 8000 स्टेप्स कमरे में बंद होकर भी कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास पूरा दिन है वो करने के लिए। हम हर घंटे में थोड़ी देर वॉक कर लेते हैं, हम थोड़ा सा you know movement करते हैं बॉडी की, हम थोड़ा yoga. There is so much I can do in isolation, जो मैं इतने सालों से बोल रही थी मुझे तो टाइम ही नहीं मिलता, मुझे तो टाइम ही नहीं मिलता। तो एक्चुअली समय का भी शुक्रिया कीजिए कि परमात्मा बड़े दिन से मैं मांग रहा था 10-15 दिन मुझे अपने लिए मिल जाए, चलो इसी बहाने सही मिले तो सही। Use that in the most beautiful productive manner, and this is power. And फिर early to bed early to rise, इसको इम्प्लीमेंट करें, क्योंकि इस सब में हमारी हीलिंग है कि हम रात को जल्दी सो जाएंगे। छोटी सी चीजें हम क्या कर रहे हैं कि क्योंकि हम फ्री हैं तो टीवी देखते रहते हैं, अब देखते ही रहते हैं तो देखते ही रह जाते हैं, कब 10 बजे कब 11 बजे, क्योंकि सुबह उठ के कुछ करना तो है नहीं ना, ऑफिस का काम भी नहीं करना है, तो 12 भी बजे 1 भी बजे। वी नीड टू अंडरस्टैंड हम आइसोलेशन में हैं लेकिन हम हीलिंग में हैं, हीलिंग में हैं।
हम्म।
तो मुझे मेरे माइंड एंड बॉडी को कितना सात्विक रखना है, कितना प्योर रखना है, कितना डिवाइन रखना है। जितना हम अपने माइंड एंड बॉडी को हायर वाइब्रेशन, प्योरिटी और सात्विकता में रखेंगे तो कोई भी बीमारी उससे ठीक होती है। तो कोविड क्यों नहीं जाएगा, वो तो वायरस ही है और इनिशियल स्टेज में पकड़ा, लेकिन बीमारी है और उसके अंदर movie after movie, serial after serial, और उसमें कौन सी सात्विकता हमें मिलेगी। हाँ, कोविड की बातें हम नहीं सुन रहे, लेकिन वायलेंस की मूवी देख रहे हैं, फियर की मूवी देख रहे हैं, घर टूटने की, डेथ की मूवी देख रहे हैं, सीरियल देख रहे हैं, इमोशन तो वही क्रिएट होगा ना।
भले अलग चीज से होगा लेकिन इमोशन तो वही क्रिएट होगा। And this is not healing energy, this is opposite of healing energy. ये स्ट्रेसफुल एनर्जी क्रिएट करता है। तो हम सुबह जल्दी उठते हैं, शुक्राना से दिन का शुरू करते हैं। सबसे पहला थॉट आंख खोलते ही शुक्रिया होना चाहिए, सबसे पहले। कई लोग कहते हैं कोविड हुआ और हम शुक्रिया करें, हाँ क्यों नहीं शुक्रिया करें? कोविड हुआ, जल्दी पता चला, हम जल्दी ठीक हो रहे हैं, क्यों नहीं शुक्रिया करेंगे? तो परमात्मा का शुक्रिया, अपने मन और शरीर का शुक्रिया। शरीर का बहुत शुक्रिया करना है कि आप इस वायरस से बहुत अच्छे से लड़ रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। लंग्स का शुक्रिया, सबको शुक्रिया करना है, बॉडी ऑर्गन को। इवन अगर बहुत दर्द हो रहा है ना, बॉडी में बहुत वीकनेस हो रही है, तो भी एक एक अंग का शुक्रिया, thank you, thank you, you are winning over this disease, thank you so much. जितना हम किसी को thank you करते हैं, शुक्रिया करते हैं, हम उसके साथ एक हार्मनी का रिश्ता बिल्ड करते हैं। अगर हम सारा दिन शिकायत करते हैं, ये भी दर्द हो रहा है, अभी तो ये भी दर्द हो रहा है, डॉक्टर साहब अभी तो सिर भी दर्द हो रहा है, हो रहा है डॉक्टर को बता दे, लेकिन सारा दिन शिकायत वाली थॉट नहीं क्रिएट करें। शुक्रिया, दर्द हो रहा है बट I am winning, दर्द हो रहा है but I am winning, it's all an attitude, it's all an attitude. तो सुबह सुबह शुक्रिया परमात्मा का, मन और शरीर का, लोगों का हमारा ध्यान रख रहे हैं, और सारे देश में और सृष्टि पे सारे जो अथक होकर बाहर सबका ध्यान रख रहे हैं, उनका तो दिन में कई बार शुक्रिया करें, कई बार शुक्रिया करें, कई बार दुआएं करें, क्योंकि उनकी ये जो यात्रा है अभी कुछ और महीने चलने वाली है, कई और महीने चलने वाली है। उनको बहुत करोड़ों मन की दुआओं और शक्तियों की शुक्रिया की बहुत जरूरत है। तो वो सुबह सुबह करें, फिर मेडिटेशन करें। अगर मेडिटेशन आज तक सीखा नहीं है, सिंपल टाइम मिल गया सीखने का, ऑनलाइन मेडिटेशन कोर्सेज हो रहे हैं। हमें करना क्या है, अपना लैपटॉप ऑन करना है, भले अगर लेटे भी हुए हैं, नहीं बैठा जा रहा है, कोई बात नहीं, कैमरा ऑफ, सुनते जाओ, बैठे बैठे मेडिटेशन सीख लिया जो इतने सालों से सीख रहे थे। इस समय ब्रह्मा कुमारीज मेडिटेशन सेंटर्स पर हर जगह ऑनलाइन मेडिटेशन कोर्सेज कराए जा रहे हैं। Make the most of it. दस दिन रोज एक घंटा आप ऑनलाइन कोर्स करें। अभी तो बहुत टाइम है, दिन में दो दो बार भी कर सकते हैं, अच्छे से फिट हो जाएगा सारा कुछ अंदर। तो मेडिटेशन सीखें, मेडिटेशन करें और अपने आप को पॉजिटिविटी से फ्लड कर दें। Flood your mind with positivity. मतलब आप जो सुन रहे हैं, जो देख रहे हैं, वो बहुत बहुत ऑर्डिनरी नहीं, बहुत बहुत सकारात्मक होना चाहिए, ताकि आपके मन को चांस ही न मिले कुछ ऐसा सोचने का कि अगर मेरा ऑक्सीजन डिप हो गया तो। इमीडिएटली चेंज योर थॉट। ये कदम है सही सोच। जैसे ही मन कहे अगर मेरा ऑक्सीजन भी 80 गया तो, तो बैठकर उसको प्यार से बोलो, ये देखो ठीक आ रहा है ना, आ रहा है ना 97 9, talk to your mind, your like like you are talking to another person. अपने मन के साथ बिल्कुल वैसे बात करें जैसे हम दूसरे के साथ बात। इसको गलत सोचने की मार्जिन नहीं देना, इसको तुरंत वहां रोक के ठीक करना। जैसे हम एक बच्चे को बोलते हैं ऐसे नहीं बोलना है, ऐसे बोलो, वो बच्चा फिर गलत बोलता है, हम फिर रोकते हैं, सही बोलो, सही बोलो, सही बोलो, सीख जाता है बोलना। सही सोचो, सही सोचो, सही सोचो, ठीक जा, सोचना सीख जाएगा। तो जैसे ही मन कहे उनका ऑक्सीजन 80 चला गया था, फिर उनको तो बेड भी नहीं मिला, वो तो गाड़ी में एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल तक चले गए। अगर मेरा ऐसा हुआ, मुझे लेकर कौन जाएगा? मेरे घर में तो कोई, मतलब there is no end. I have been receiving email saying they don't even have Covid, हाँ, there is no Covid in the house, लेकिन माइंड ये कह रहा है अगर मेरी डेथ हो गई तो मेरे बच्चों का ध्यान कौन रखेगा। This is our situation right now of our thinking. Covid घर में भी नहीं आया है और सोच रहे हैं कि मेरे बाद मेरे बच्चों का ध्यान कौन रखेगा। क्यों ये हो रहा है? इसका रीजन है, इट्स इन दी एयर, ये हवा में है। ये भी तो एक इन्फेक्शन है ना जो हम कैच करते हैं, लोगों की सोच। कोविड तो बंद दरवाजे से अंदर नहीं आता, लेकिन सोच तो आ जाती है। सोच does not get protected by बंद घर, मास्क। सोच तो सिर्फ सोच से ही प्रोटेक्ट होती है। तो अपनी गलत सोच को सही रखें, इससे अनेकों के मन की भी सुरक्षा हो रही है। तो जैसे ही मन ऐसी थॉट क्रिएट करे, अगर मेरा 80 हो गया तो, तो तुरंत बैठकर उसको ऑक्सीजन मीटर दिखाओ, ये देखो 97 है, फोटो खींचो, दिखाओ उसको, फिर लिखो my oxygen is 98, it is perfect and will always be. लिखने से यहाँ एक प्रोग्रामिंग होती है, क्योंकि बहुत फियर है ना आसपास। लिखो उसको, बार बार लिखो, keep writing it, my oxygen is 98 till your mind gets convinced. ये इसलिए जरूरी है, उस 98 को हमें 98 ही रखना है। अगर मैंने यहाँ से 80 क्रिएट करना शुरू कर दिया जबकि कुछ नहीं है, हमें तो वो स्थिति पर पहुंचना है कि अगर बाय चांस 90 आ गया या 88 आ गया तो भी हम पैनिक नहीं करेंगे, तो हम इमीडिएटली नेक्स्ट गियर पे जाएंगे जो डॉक्टर मोहित ने बताया। लेकिन जब 98 है तो 80 कैसे सोच सकते हैं? सो सही thought, so teach your mind how to think, write it out repeatedly, उसको बोलो और वो थॉट्स को सारा दिन में रिपीट करो कि मेरे लंग्स परफेक्ट है, मेरा शरीर परफेक्ट है, मेरा ऑक्सीजन 98 99 है, परफेक्ट है और परफेक्ट रहेगा। हम वो इंफॉर्मेशन लेते हैं जो कि सच है, उनका 80 हो गया, लेकिन हम वो इंफॉर्मेशन नहीं लेते वो लाखों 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 जिनका 98 पर ही ठीक हो गया कोविड, उनका नहीं डिप हुआ था, वो बहुत इनिशियल स्टेज में आ गया। तो इंफॉर्मेशन लेनी है तो वो वाली लेनी है ना जो मेरे माइंड को और पावरफुल बनाएंगी। तो लाखों लाखों हैं जो पहले 3 दिन के बुखार, पहले 5 दिन के बुखार विदाउट ऑक्सीजन डिपिंग वो ठीक हो गए। So I have to think that मेरा भी ऐसे ही ठीक होगा।
Why we are choosing to go on the other side? And always remember, ये साइड के फिगर्स ज्यादा हैं, जो जल्दी ठीक हुए हैं, बिना हॉस्पिटल जाए ठीक हुए हैं, घर में रहकर ठीक हुए हैं, जिनको पता ही नहीं चला कब उनके पंद्रह दिन वो आए और चले गए, घर में सब, those figures are much much higher. Doctor Mohit हमें फिगर भी बताएंगे कि they are much much higher than वो जिनको हॉस्पिटल जाना पड़ा या वो जिनको बेड नहीं मिला। सो प्रोटेक्ट द माइंड बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर सारा दिन में अगर आप ठीक हैं तो आप वर्क फ्रॉम होम करते रहिए। Isolation doesn't stop us from working if you are doing online work, करते रहिए। जितना मन एंगेज रहेगा खुश रहेगा, सोचेगा नहीं कोविड के बारे में, क्योंकि इस टाइम पर हमें कोविड के अलावा बाकी सारी बातें सोचनी और बात करनी है। और जब किसी और से बात करें, क्योंकि सबको फोन करना चाहिए उनको, it's good to connect with people at that time. But again like doctor Mohit ने बताया, कोविड के अलावा कोई भी बात, कंफ्यूज हो रहे हैं लोग क्योंकि हर एक अपनी इंटेंशन अच्छी है लेकिन एडवाइस अलग अलग मिलती है, तो कंफ्यूजन नहीं। एंड कोविड के समाचार नहीं देखे, नहीं सुने, नहीं देखे, नहीं सुने, नहीं पढ़े, बिल्कुल नहीं।
जी, जब आप एक बात कह रही थी तो ये एक चीज समझ में आई है कि एक कदम तो ये लेना है कि आप अपने दिनचर्या को सेट करें, मगर उससे पहले अपने मन को सेट करें। आइसोलेशन में आप जा रहे हैं तो पहले अपने मन से शुरुआत करें, वहां पर पॉजिटिविटी ले आए, फिर अपनी दिनचर्या को सेट करें। और आपने ये कदम बताया कि हम कुछ भी कोविड न्यूज एक्सेस नहीं करें क्योंकि उससे हमारा कोई फायदा नहीं है। और जैसे आप कह रहे थे
नहीं, हमारा नुकसान बहुत है।
जी,
अगर फायदा नहीं हो तो भी एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन नुकसान बहुत है। मैं आपको कल की बात बताती हूँ। एक बहन जो कई सालों से मेडिटेशन भी कर रही हैं, उनको सिर्फ एक रिपोर्ट आई फोन पर कि उनका पंद्रह साल का बेटा कोविड पॉजिटिव है। You know why this is happening, it's in the air, मैं ये बता रही हूँ। And she just called and she started crying. I said कुछ भी नहीं हुआ बहन। She said मेरा बच्चा Covid positive, and she panicked. So you know this we are seeing, there are people who will never panic otherwise.
हम्म,
लेकिन it is influence. And you know what she said? I said आप इतना पैनिक तो कभी किसी बात पे नहीं होते। Then she told me, she said मैं उसी समय एक वीडियो देख रही थी जिसमें ये दिखाया जा रहा था कि छठे दिन कितना कॉम्प्लिकेशन हो गया और कैसे स्थिति बिगड़ी, और मैं वो वीडियो आधे में सिर्फ वो देख रही थी, वो डिस्टर्बेंस, और मेरे हस्बैंड के फोन पे ये मैसेज आ गया, मेरे बेटे का आज छठा दिन है। You see the instant, she said, I was, I'm in the middle of watching that video and he showed me the report. This is impact, impact on souls who were so stable, so powerful. This is impact. So for, we have to take care of that.
क्योंकि हमने ही कनेक्ट कर दिया ना उस चीज को, क्योंकि मैंने ही ये सोचा कि मैंने ये इन्फॉर्मेशन लिया और मैंने तुरंत उसको प्रोसेस कर दिया और मुझे लगा कि अब यही होने वाला है।
Yes. Yes.
That is something that I can change, और उस मोमेंट पे मुझे वो कदम उठाना है कि उस समय पर मैं पॉजिटिव सोचूं। uh, मैं बातचीत को और आगे बढ़ाऊंगा सिस्टर शिवानी, बट आप एक बहुत ही खूबसूरत बात कह रहे थे स्टैटिस्टिक्स के बारे में। जब हम इंफॉर्मेशन को एक्सेस करते हैं, आपने ये कहा कि हम जो लोग ठीक हो रहे हैं उनके बारे में भी जानकारी लें। मैं डॉक्टर मोहित के पास जाना चाहता हूँ। डॉक्टर मोहित, अ, ये जो चीजें असर होती हैं, हम इमोशनली ये चीजें असर होती हैं, सिस्टर शिवानी से सुन रहे थे, बट आप मेडिकल फील्ड में हैं, आप खुद देखते हैं कि मेडिकल प्रोफेशनल्स पे इतना ज्यादा स्ट्रेस है, जहां पर वो इतना ज्यादा काम कर रहे हैं, लोगों को ठीक कर रहे हैं, आप प्रैक्टिकली देखते हैं लोगों को ठीक होते हुए। आप बताएं कि कैसे, अ, किन नंबर्स पर हमें अटेंशन देना है, कैसे हम, अ, जब देखते हैं इस इंफॉर्मेशन को तो उसे कैसे प्रोसेस करें।
देखिए, बचपन से ही हमको एक बात तो बहुत सुंदर बताई गई है कि always look on the brighter side of life. अब ये कोई पुरानी बात नहीं है, ये केवल हम अपनी पुरानी बेसिक बातों को रिविजिट कर रहे हैं। लेकिन जैसे सिस्टर शिवानी ने बहुत सुंदर बताया कि आप देखिए कि हमारा ब्रेन का जो ट्यूनिंग हो चुका है, माइंड का जो ट्यूनिंग हो चुका है, वो है नेगेटिव एस्पेक्ट्स को देखना। And this is holding true both for the doctors, healthcare professionals and also for the patients. And that is why आज के समय में हम देखें तो हमारे डॉक्टर्स भी, अभी आपने सुना होगा कि कई डॉक्टर्स ने डिप्रेशन के अंदर, anxiety में जाकर, और एक ने तो सुसाइड तक भी कर लिया, ऐसे एक्सट्रीम स्टेप्स ले रहे हैं। And this is because of the instability. We must understand कि ऐसे समय पर 95% जो हमारा कोविड है, 90 to 95% of people they don't require admission, उनको जरूरत ही नहीं पड़ती है, वो ठीक हो जाएंगे। यानी आप सोचिए 100 लोगों में से हुआ है, उनमें से 90 टू 95% एसिम्टोमेटिक या ठीक या माइल्ड इलनेस से निकल जाएंगे। और मैं ये सोचूं कि मुझे अगर होता है तो मैं 5% में ही, और उन 5% में से भी 1% जो बहुत सिक हैं उसी में मैं जाऊंगा, तो this is height of imagination. इसको हम बहुत सुंदर कहते हैं कि this is catastrophic thinking, जो आज के समय में एक वरदान है। ये देखिए, आप, आपका माइंड एक प्रोजेक्टर की तरह कार्य कर रहा है। वो प्रोजेक्टर आपने देखा है ना, वो प्रोजेक्टर जो है वो किसी भी चीज को मैग्नीफाई कर देता है, या वो प्रोजेक्टर किसी चीज को छोटा भी कर सकता है। लेकिन उस प्रोजेक्टर की एक खासियत होती है कि जब वो किसी चीज को मैग्नीफाई करता है तो वो उसके इमोशंस को भी मैग्नीफाई कर देता है। तो आज जब हम लोग नेगेटिव चीजें सोचते हैं, मॉर्निंग के अंदर उठते हैं, व्हाट्सएप खोला, व्हाट्सएप खुलते ही ना, व्हाट्सएप गुड नाइट होती है, व्हाट्सएप गुड मॉर्निंग होती है, फेसबुक ट्विटर गुड नाइट होती है, फेसबुक ट्विटर गुड मॉर्निंग होती है। उसको खोला और खोलते ही अरे उसको ये हुआ, इतना फोन आया, वो इतने मर गए, वहां पर ऐसा हुआ, वहां पे ऑक्सीजन नहीं है। अंडरस्टैंडेबल प्रॉब्लम्स हैं, सिचुएशंस हैं, हर जगह हैं, लेकिन how is it going to help me? और अगर हम सबके, आप सोचिए, आप सभी लोग सोचिए, अगर हम सबके चिंता करने से और डरने से माहौल बेटर होता है तो क्यों नहीं हम लोग साथ बैठ के इकट्ठे डरें? ये एक बहुत अच्छा तरीका है डरने का, है ना? ऐसा है नहीं, this doesn't work that way. तो आज इस समय पर स्टैटिस्टिक्स को समझते हुए पॉजिटिव एस्पेक्ट्स देखिए। कोरोना की न्यूज को ना सुनने का मतलब मैं आपको ये नहीं कहता कि कोई नई चीज आ रही है आप ना जानकारी रखें, बी अवेयर, लेकिन अवेयरनेस को हम लोग इतना पढ़ लें क्योंकि हजारों लाखों मैसेज आ रहे हैं और उनको पढ़ते पढ़ते पूरा दिन हम उसी में निकाल लें। और नेगेटिव थिंकिंग, जब हमारा माइंड प्रोन है, हर नेगेटिव चीज को एक्सेप्ट कर रहा है इजीली, वो ढूंढ रहा है उसको कि कुछ नेगेटिव ना हो जाए और कहीं हमारे जीवन में ही ऐसा ना हो जाए, तो ऐसे समय पे और नेगेटिव न्यूज को पढ़ना, उसको अपने जीवन में समाना, और वो भी तब जब 90 टू 95% ऑफ जो मैसेजेस हमको आते हैं वो फॉल्स होते हैं, बेसलेस होते हैं या फॉरवर्डेड होते हैं। तो ऐसे समय में ये क्या हमारी समझदारी कहेगी या नहीं? बिल्कुल समझदारी नहीं कहलाएगी। तो ऐसे समय पर संयम रखिए, आप अलर्ट रहिए, आप कॉन्शियस रहिए, कॉशियस रहिए, और इसको हम कहते हैं कॉशियस और aggressive approach. Cautious aggression is the right word. आप कॉशियस रहते हुए एग्रेसिव रहेंगे ना, ऐसा नहीं ले बैक एटीट्यूड, कोई नहीं हो जाएगा, बुखार ही तो है, नहीं। Monitoring is very very important, जो मैंने आपको बताया वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सिंपल स्टेप्स आपको गाइड करेंगे, लेकिन रोज संकल्प करिए कि I am fine. I have many patients, मैं आपको गिनती नहीं बता सकता जिन लोगों को केवल इन संकल्पों के द्वारा, उनको हमने कहा कि आप हॉस्पिटल में भी एडमिट हैं, आप आइसोलेशन में भी हैं, आप रोज केवल ये थॉट दीजिए कि आप पावरफुल हैं, आप पीसफुल हैं, everything is going to be fine. फिर कई बार मैं उनको बड़ी इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज बताता था जो मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा कि जब हमको कोविड होता है या किसी व्यक्ति को होता है तो हम कहते हैं ब्रीदिंग एक्सरसाइज करो। अब ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस दो प्रकार की करनी है, और ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस के साथ साथ जब हमको एसिम्टोमेटिक कोविड भी है तो हमको चेस्ट के बल लेटना है। अब कैसे एक्सरसाइज करनी है तो हम उनको बताते हैं कि भाई आप गहरा सांस लीजिए और उसको रोककर बाहर छोड़ दीजिए। फिर दूसरा एक होता है पर्स लिप ब्रीदिंग। ये पर्स लिप ब्रीदिंग बहुत बढ़िया है। कैसे? आपने अंदर लिया, ये लंग्स के अंदर गया और इसको आपने बाहर छोड़ दिया। तो इसमें हम कहते हैं कि जब आप ऐसा गहरा सांस लेते हैं तो आप ऐसा सोचिए कि परमात्मा का प्यार आपके लंग्स के अंदर जा रहा है और सारे टॉक्सिन्स डिसॉल्व हो रहे हैं, लंग्स बिल्कुल एक्सपैंड हो रहे हैं। और जब आप बाहर एक्सहेल करते हैं तो एक्सहेल करते हुए शुक्राना, थैंकफुलनेस है, ग्रेटिट्यूड हर एक के लिए लाइए। तो वो लोग इसको अभ्यास कर रहे हैं, and when they are doing this they are creating miracles. तो ये शक्ति किसके पास है? ये हमारे बिलीफ सिस्टम के पास है। आप अगर मानेंगे कि आप इसके ऊपर विजय प्राप्त कर सकते हैं तो आप बिल्कुल सही हैं, और यदि आप ये मानेंगे कि मेरे साथ सारी कॉम्प्लिकेशन होंगी, मेरे घर में ही प्रॉब्लम आएगी, तो भी आप बिल्कुल सही हैं। ये आपकी अपनी चॉइस है कि आप किस तरफ जाना चाहते हैं। और डॉक्टर्स, हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स जो दिन और रात लगे हैं, जैसे दीदी हमेशा बोलते ही हैं कि self care is important. You know you can't serve from a empty bowl. अगर आप स्वयं खाली हैं तो दूसरों को आप कैसे दे सकते हैं? इसलिए कल भी मैं किसी से शेयर यही कर रहा था कि बहुत इंपॉर्टेंट है आप जब भोजन खाएं, आप जब पांच मिनट रेस्ट करें अकॉर्डिंग टू your shift. हम डॉक्टर से कनेक्ट कर रहे हैं, उनके लिए मेडिटेशन करते हैं, उनको बताते हैं, उनको जोड़ते हैं कि शांति से, प्यार से अपने मन को चार्ज करें, क्योंकि शरीर से ज्यादा इस वक्त हमारा मन कार्य कर रहा है। और थक क्यों रहे हैं?
थक शरीर से नहीं रहे हैं, थक हम लोग अपने मन से रहे हैं। आदमी मन से ही थकता है, शरीर से नहीं थकता है। तो जब हम अपने मन को बार बार चार्ज करेंगे, पांच पांच मिनट दिन में पांच पांच बारी, इतना तो कर ही सकते हैं। एक हजार चार सौ चालीस मिनट हमको रोज गिफ्ट मिलते हैं, उन एक हजार चार सौ चालीस मिनट में से केवल बीस मिनट निकालने हैं। इतना तो सेल्फिश हम लोग हो ही सकते हैं, है ना। कोविड टाइम में भी इतना सेल्फिश हो सकते हैं। तो रोज अपने आप को पावरफुल संकल्प दीजिए मेडिटेशन के द्वारा। I am powerful, I am peaceful, I am serving soul, I am God's angel, मैं परमात्मा का राइट हैंड बच्चा हूँ और आपके द्वारा मैं हील कर रहा हूँ। बाबा की, परमात्मा की वाइब्रेशंस आ रही हैं, वो वाइब्रेशंस जो हैं ऑटोमेटिकली पेशेंट्स को जा रही हैं। तो उससे क्या होगा ना कि आप मेडिसिन भी दे रहे हैं, इसको साइकोलॉजी कहते हैं, आप समझिए। वो दवाई खाना एक बात है, लेकिन उस दवाई को एनर्जाइज करना अपनी वाइब्रेशंस के द्वारा वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं अपने पेशेंट्स और डॉक्टर्स सबको यही बोल रहा हूं कि इस एनर्जी को क्लियरली अपने अंदर इनकलकेट करिए, इस एनर्जी को अपने अंदर जागृत करिए और उसके साथ ही उनको आप भोजन दीजिए, उसके साथ उनको ट्रीट करिए, उनके साथ उनको दवाई दीजिए और अपने आप को भी डिटैच रखिए। टू मच इमोशनली इन्वॉल्व अगर हम पेशेंट केयर में हो जाएंगे तो क्या होगा कि हम उनके साथ जस्टिफाई नहीं कर पाएंगे। ये रूल है। Doctor has to be caring, he has to be sympathetic, लेकिन वो इतनी एम्पैथी अगर डेवलप कर लेगा तो उसकी डिसीजन पावर जो है वो समाप्त हो जाएगी। इसलिए बहुत जरूरी है सेल्फ केयर। तो इस डेटा को जरूर संभाल कर रखिए कि भाई 95% लगा लीजिए सामने, कोविड आया ना भाई, 95% लोगों को किसी प्रकार की जरूरत नहीं होती है, 95% लोग बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और मेरा नंबर है 95% में 100% है, इन मेरा नंबर इन 95 में 100% है, दैट्स इट, फिनिश। तो आपकी इम्यूनिटी, कोविड क्या करता है ध्यान रखिए, डेथ्स क्यों होती हैं? क्योंकि पहले 4 5 6 दिन के बाद हमारी बॉडी इम्यून फेज में जाती है और जैसे ही इम्यून फेज में जाती है वो डिजास्ट्रस होता है, यानी हमारे इम्यूनिटी सिस्टम पर प्रहार करता है। और आपको जानकर हैरानी होगी कि जो लोग डेली एक्सरसाइज करते हैं, जो लोग एजेड हैं, 101 साल का व्यक्ति कैसे जीत रहा है इस पर? अपने लाइफस्टाइल के द्वारा, अपनी जीवन शैली के द्वारा, अपनी सोच के द्वारा। तो वो अपने इम्यून सिस्टम को पावरफुल बनाता है अपने न्यूट्रिशनल यानी प्रॉपर भोजन खाने के द्वारा और अपने थॉट्स और एक्सरसाइजेस के द्वारा। ये प्रूवन है, दिस इज ऑल प्योर। हमारे पास रिसर्च है इस वक्त कि जो लोग एक्सरसाइज करते हैं, जो लोग एनर्जाइज्ड हैं, जो लोग अपने समय पर डेली अपने अच्छे लाइफस्टाइल को फॉलो करते हैं, वो कोविड को बहुत सुंदर रूप से जीत कर बाहर आ रहे हैं। तो ये छोटे स्टेप्स जब हम लेंगे तो इन चीजों के प्रति हम लोग इजीली विजय प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन अगेन मैं आपको फिर बोलूंगा, वैक्सीनेशन के साथ साथ मास्किंग बहुत इंपॉर्टेंट है। सब कुछ करना है, लेकिन हमारा जो मूल मंत्र है बहुत important, fast recognition, very very important, symptoms को रिकॉग्नाइज करना।
सब लोगों की टेस्टिंग करा के घर को, सिस्टम को क्लीन कर देना। अगर एक भी व्यक्ति को आता है उसको आइसोलेट कर देना और प्रॉपर तरीके से स्टेप्स लेना, राइट टाइम पर दवाइयां लेना, डॉक्टर से कंसल्ट करना, ये बहुत पावरफुल है। To win Covid, medicine and doctors have a role, but उससे भी ज्यादा रोल जो है आपकी अपना है, आपका फिजिकल और आपके अपने थॉट्स का है, क्योंकि आपका थॉट्स, आपके विचार आपके भविष्य को अट्रैक्ट कर रहे हैं। मैं बार बार आपको ये बताना चाहूंगा, और इस बीमारी के समय में ये सबसे पर्टिनेंट है। हमने 25-30 साल के अपने एक्सपीरियंस में कभी भी अपने थॉट्स की पावर को इतना यूज नहीं किया, मरीजों को इतना हमने नहीं समझाया जितना इस समय वो लोग कर रहे हैं। एंड they से कि डॉक्टर साहब I am healed, I am feeling that, मेरे को लगता है कि मेरी एनर्जी बेटर हो रही है। बार बार वो देखते हैं कि सैचुरेशन बढ़ती चली जा रही है and they are so happy. वो मैसेज करेंगे कि मैंने ये एक्सरसाइज किया और मेरे को लगता है कि मेरी ये इम्यूनिटी बेटर है, मेरा सैचुरेशन बेटर है, और हम कहेंगे कीप ऑन डूइंग it. और यही नहीं, बाकी लोगों को भी ये पॉजिटिविटी ट्रांसफॉर्म करो। इन्फेक्शियस, सी, जितना वायरस इन्फेक्शियस है और जितना वायरस डिजास्ट्रस है, उतना अपने थॉट्स को भी इन्फेक्शियस बना लीजिए। And thoughts are value neutral. अगर नेगेटिव थॉट्स लगाएंगे तो वो भी इन्फेक्ट करेंगे, लेकिन जब आप पॉजिटिव थॉट्स लाते हैं, पावरफुल थॉट्स लाते हैं, पर्पसफुल थॉट्स लाते हैं, तो आप अपने सबकॉन्शियस माइंड की, अपने अर्धचेतन मन की प्रोग्रामिंग करते हैं। दीदी क्या बता रही हैं आपको, वो यही कह रही है ना, प्रोग्रामिंग, रिपीटेटिवनेस प्रोग्रामिंग करेगी, और प्रोग्रामिंग के बाद हम उसको अपने अनुभव में लाएंगे and we are able to win over this disease. तो ऐसी ऐसी चीजें जब हम करते हैं, हमारे डॉक्टर्स, हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स, हमारे पेशेंट्स, वो इस पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। म्यूटेंट स्ट्रेन्स आ रहे हैं, मल्टीपल चीजें आ रही हैं, फॉरवर्डेड और मैसेजेस आएंगे, डोंट गेट बॉदर्ड, इससे आप चिंता नहीं करिए। कौन कैसा कहां पर असर कर रहा है ये आपका प्रेरोगेटिव नहीं है। आपको ध्यान रखना है कि मैं दवाई लूं, मैं अपने समय पर प्रॉपर तरीके से वैक्सीन लगवाऊं, ये बहुत जरूरी है, क्योंकि वैक्सीन आप लेते हैं तो आप अपने को प्रोटेक्ट करते हैं। कितना रिस्पॉन्स आता है वो हर व्यक्ति के लिए डिफर करेगा, लेकिन जब आप प्रॉपरली वैक्सीनेटेड हैं और कोविड अगर होता भी है उसके बाद, तो भी chances of having severe illness, यानी बहुत सिवियर फॉर्म में जाना, वो कम होता है। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमारी, और एक दूसरे को सहयोग दें, एक दूसरे को कहें। कोई बताएगा कि तुम्हें पता है मेरे साथ तो ऐसा हुआ, तुम भी देख लो कहीं तुम्हारे साथ ऐसा ना हो जाए। बस जैसे ये थॉट आया और हमारा चेन रिएक्शन चालू हो गया। फिर फोन आएगा, सर मुझे उस व्यक्ति ने बोला, मैंने कहा किसने बोला, किसी डॉक्टर ने बोला? कहते हैं नहीं। मैंने कहा किसी पेशेंट ने बोला? कहते हैं हाँ। तो मैंने कहा इंडिया में सब लोग पेशेंट, सब डॉक्टर्स हैं, हर व्यक्ति is ready with an advice. आपको राइट एडवाइस को चूज करना है, आपको रैशनल एडवाइस को चूज करना है और अपनी मान्यताओं को, अपने बिलीफ सिस्टम को स्ट्रांग बनाना है कि मैं विजयी रत्न हूं, मुझे जीतना ही है। तो you will be victorious out of this.
मैं सिर्फ एक लाइन में इसका जवाब चाहता हूँ। बहुत सारे लोग वैक्सीनेशन के बारे में अभी भी डाउटफुल हैं, लगाएंगे तो भाई हमको बुखार होगा, हमें कुछ साइड इफेक्ट होगा। उन सब लोगों के लिए आप क्या कहेंगे, वैक्सीनेशन लगवाना चाहिए या नहीं लगवाना चाहिए?
100% लगवाना चाहिए।
एक लाइन में हंड्रेड परसेंट लगवाना चाहिए। वैक्सीन के थोड़े साइड इफेक्ट्स होते हैं, ज्यादातर लोगों में, मेजॉरिटी लोगों में साइड इफेक्ट्स मेजर नहीं होते हैं। और कोई भी चीज अगर लार्जर मासेस में बेनिफिट देती है, हमें उसका उपयोग प्रॉपर तरीके से करना चाहिए। लेकिन अगर कोई व्यक्ति कोविड से रिकवर्ड है तो उसको वैक्सीन लेने में या सेकेंड डोज लेने में थोड़ा सा डिले करना चाहिए। These are guidelines जो सब इशूड हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए आपको वैक्सीन का प्रॉपर उपयोग जरूर, उसको यूज जरूर करिए। ये पावरफुल टूल हमारे साइंटिस्ट ने हमको गिफ्ट के रूप में दिया है।
जी, thank you doctor मोहित। आपने ये बड़ी खूबसूरत बात कही कि हमें इस बात की समझ रखनी है और बहुत ही केयरफुली हम इन चीज़ों को देखें। बहुत सारे लोग इन्फॉर्मेशन हमें देते हैं, बट वो भी इन्फेक्शियस है। आप क्या सोचते हैं, आपके विचार इन्फेक्शियस हैं। अब हम ये भी सुनते हैं कि भाई ठीक है, अब हमें कुछ चीज़ें सही करनी है और लोग बड़े सारे प्रयास भी कर रहे हैं। अब मैं लाइफस्टाइल के बारे में एक और प्रश्न सिस्टर शिवानी से करना चाहता हूँ। सिस्टर शिवानी, आप कह रहे थे कि लोग बिंज वॉचिंग में चले जाते हैं कि भाई इंफॉर्मेशन कंज्यूम कर रहे हैं, टीवी देख रहे हैं या फिर नेटफ्लिक्स या पता नहीं कुछ भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे हम एक्सेस कर रहे हैं, तो कंटिन्यूसली दिन भर ये कर रहे हैं। अब इसके साथ भोजन के बारे में जब हम बात करते हैं तो भोजन के समय पर भी ये हो रहा है कि हम टीवी देख ही रहे हैं या मूवी देख ही रहे हैं और भोजन भी कर रहे हैं। बहुत सारे लोग बिंज ईटिंग भी करने लगे हैं क्योंकि घर बैठ के खाना ही तो है, तो ऐसा भी बहुत कुछ हो रहा है। तो ऐसे में लाइफस्टाइल में जो फूड के प्रति हमारी क्या सोच होनी चाहिए, कैसे हम फूड को कंज्यूम करें, क्योंकि बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि हाँ हमें फ्रूट्स खा लेने चाहिए, बट क्या वो कॉन्शियस ईटिंग है, क्या उसमें क्या करना चाहिए, क्या प्रॉपर तरीका होना चाहिए?
हम सबको स्पिरिचुअल इक्वेशन याद रखना है, जैसा अन्न वैसा मन और जैसा मन वैसा तन। तो तीन एनर्जीज हैं, अन्न, मन और तन। तो अब क्योंकि मुझे अपने तन को ठीक करना है तो मुझे अपने मन को ठीक रखना है, और क्योंकि मुझे अपने मन को ठीक रखना है तो मुझे अन्न ठीक तरह से खाना है। तो अन्न का तो हमेशा रोल होता है ना हीलिंग में, कोई भी बीमारी हो तो सबसे पहले हमें डॉक्टर क्या फोकस करते हैं, डाइट, डाइट ठीक करो, diet. So what we eat and how we eat, हम क्या खाते हैं और कैसे खाते हैं, ये दोनों चीजें हमारे मन और शरीर पर बहुत बड़ा प्रभाव डालने वाली हैं। सबसे पहली चीज कि हमारा अन्न बन कैसा रहा है उस पर ध्यान रखा जाए। वो भले जो आइसोलेशन में है वो तो खाना नहीं बना रहे, लेकिन बाकी कोई उनके लिए खाना बना रहा है। आ, कई घरों में ये भी हो रहा है कि क्योंकि सभी को है, मतलब पूरी फैमिली इन्फेक्टेड होती है, ताकत नहीं होती कईयों में उठकर खाना बनाने की, तो वो लोग ऑर्डर भी कर लेते हैं। लेकिन इस समय बहुत सारे लोग प्यार से ये सेवा ऑफर कर रहे हैं कि हम खाना बनाकर भेजेंगे जिस भी घर में कोविड है और उनको खाने की जरूरत है। अब सब लोग सेवा की तरह और दूसरे कुछ लोग घर में अपने परिवार के सदस्य की तरह खाना बना रहे हैं, उनको पहले अपनी कॉन्शियसनेस को एक थॉट चेंज करनी है। हम खाना नहीं बना रहे, हम प्रसाद बना रहे। वर्ड चेंज करना है, हम खाना नहीं बना रहे हैं, हम प्रसाद बना रहे हैं। याद है ना कि जब भी कोई जीवन में बात आती, हम दूर दूर जाते थे कि हम परमात्मा को याद करके जाएं, मन्नत मांगे, प्रसाद लाएं। कोई और जाता था तो उसको भी बोलते थे हमारे लिए आप वहां जा रहे हैं ना, हमारे लिए प्रसाद लेकर आना। और जब भी कभी प्रसाद मिलता है तो हम कभी पूरा अपने आप नहीं खाते, इतना सा मिलता है तो भी उसको पूरा अपने आप नहीं खाते, उसको इधर उधर सबको घर में जो जो मिले सब। ये प्रसाद है। तो प्रसाद means what? Prasad means the vibration of what we are eating. तो अगर मुझे मंदिर जाकर पेड़ा मिला, मुझे उस पेड़े या बर्फी के टुकड़ा दोनों सबको देने का इंटरेस्ट नहीं है, वो लोग तो पूरा पूरा खा सकते हैं, लेकिन उसके अंदर जो वाइब्रेशन है वो मुझे सबको देनी है। This is our intention. तो हम हर एक को देते हैं, ये बहुत डीप बिलीफ है। हम कभी प्रसाद पूरा अपने आप नहीं खाते, उसको संभाल के एक घंटा दूर घर जाएंगे, लेकिन सबको देंगे वो वाइब्रेशन। क्या है उस वाइब्रेशन के अंदर इतना इंपॉर्टेंट है क्या इतने से छोटे से टुकड़े का वाइब्रेशन? यस, क्योंकि खाने के अंदर का वाइब्रेशन, पानी के अंदर का वाइब्रेशन हमारे मन पर डीप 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 इम्पैक्ट डालता है। इतना इम्पैक्ट डालता है कि हमारी डेस्टिनी पर असर डालता है। हमने कई घर ऐसे देखे हैं जिसमें रिश्तों में ऐसे उलझन होने लग गई, बिना बात के झगड़े हो रहे हैं, बिना बात के स्नैप कर रहे हैं एक दूसरे को, इरिटेट हो रहे हैं, and then they are thinking कि हम पहले ऐसे नहीं थे, हमें क्या हुआ है, हम क्या ये बात बात में लड़ते जा रहे हैं बात। And the only thing that comes out in many cases is they had probably got a new staff member to cook for them. खुद नहीं खाना बनाते ना, कई लोग बिजी रहते हैं, तो उन्होंने किसी को सेवा पर रखा है खाना बनाने के लिए। अब वो जो नया व्यक्ति आया है ना, उसके संस्कार, उसके मन की स्थिति, उसके गांव में अगर उसके घर में कोई परेशानी जो उसके माइंड को ट्रबल कर रही है, वो सारी चीज उस वाइब्रेशन उस खाने में जाती है और लोग बिना बात के ट्रबल्ड फील होने लगते हैं। एंड जैसे ही वो या तो उस व्यक्ति के मन की स्थिति को एड्रेस कर देते हैं कि भाई आपके घर में क्या प्रॉब्लम है, आप बताओ, चलो उसको ठीक करते हैं। आपको घर में पैसे भेजने की जरूरत है, आपको ये, आपको खुद घर जाके आना है एक महीना अपने घर की address the situation of that person, या एक्सपेरिमेंट करके देखिए पांच दिन के कोई और खाना बनाए, and they see a change, they see a change. लेकिन अगर हम इसको फोकस इस पे नहीं करें, हम बहुत साल झगड़ सकते हैं विदाउट नोइंग के रीजन कहाँ से आ रहा था। तो जैसा अन्न वैसा मन, ये तो इतनी बड़ी पावर है जिसको हमें यूज जरूर करना चाहिए हमेशा और इस समय। तो जो भोजन बना रहे हैं उनकी प्रथम जिम्मेवारी आज से उसको खाना वर्ड बोलना बंद कर दें, हम प्रसाद बना रहे हैं।
और जिनके घर में कोविड नहीं है वो भी प्रसाद बना रहे हैं, क्योंकि उनके घर में उनको किसी के तन को नहीं ठीक करना, लेकिन उनको सबके मन को ठीक करना है, बहुत जरूरी है। इस समय शहर में, देश में एक वाइब्रेशन बहुत प्रिडोमिनेंट है, वो है फियर एंड एंजाइटी। हम देख रहे हैं, फिर डेथ, फिर उसकी बहुत सारी वाइब्रेशंस हैं। ये सारी वाइब्रेशन का पानी पर असर होगा, because water will absorb the vibration. फल पर, सब्जी पर, फिर जो फल उगा रहे हैं, जो सब्जी उगा रहे हैं, फिर जो उनको दुकानों तक ला रहे हैं, फिर जो खरीदने जा रहा है। You see, अगर आज घर से कोई निकल कर मार्केट तक खरीदने भी जाता है, वो डर में जाता है, डर में जाता है। मास्क पहन लिया लेकिन वो फियर नहीं छूट रहा ना यहाँ से। तो हम हर कदम एक्चुअली फियर में क्रिएट करते हैं ना, तो वो सब्जी को हम खरीद के भी फियर में लाते हैं। तो we have to be sure, जैसे हम चीजों को धोते हैं, कुछ घंटों के लिए टच नहीं करते हैं, ये सब करते हैं, उसी तरह हमें सब चीजों की वाइब्रेशन को भी धोना है, उन सब चीजों की वाइब्रेशन को चेंज करना है। नहीं तो कभी-कभी अनअवेयर हमारे खाने पानी से ही डर और चिंता हमें आ जाती है। It's an emotional infection. तो जैसा अन्न वैसा मन, जैसा पानी वैसी वाणी। इसीलिए हम सुनते थे, आपने कौन से शहर का पानी पिया है। लोगों के व्यक्तित्व को उस पर जांचा जाता था, ये कौन से शहर का पानी पीते हैं, ये किसके घर का नमक खाते हैं। ये पानी एंड नमक सो पावरफुल। तो कौन से शहर का पानी पीते हैं मीन्स जो शहर के वो संस्कार होंगे ना प्रिडोमिनेंट, वो इस व्यक्ति के अंदर जरूर होंगे, क्योंकि ये व्यक्ति बहुत सालों से उस शहर का पानी पीता है और अपने संस्कारों पे हम बहुत ध्यान नहीं देते, तो हमारे ऊपर आसपास की वाइब्रेशन से संस्कार बनते रहते हैं। अगर हम ध्यान रखें then we are aware of our संस्कार। तो इस समय हम जिस भी शहर में रह रहे हैं, जिस भी गांव में रह रहे हैं, डजेंट मैटर, डर और चिंता है और वो पानी से हमारे पास आएगी। तो हम प्रसाद बना रहे हैं और हमारे घर का पानी अमृत हमें बनाना है। हम जब मंदिर में जाते हैं हम अमृत लेते हैं। वो अमृत क्या होता है? वो पानी होता है जिसमें पंडित जी तुलसी का पत्ता डालते हैं और तुलसी के पत्ते के साथ मंत्र बोलते हैं, और जैसे ही मंत्र बोले गए वो पानी अब पानी नहीं रहा, अब वो पानी अमृत बन गया। वो पानी है या दूध है, लेकिन अब वो पानी नहीं रहा, दूध नहीं रहा, अब हम उसको कहते हैं अमृत है। फिर हम उसको पीते हैं, फिर हम ऐसे करते हैं, हम कभी ऐसे नहीं करते, उसके बाद हम ऐसे करते हैं। क्या डाल रहे हैं? उसकी वाइब्रेशन अपने ऊपर डाल रहे हैं। इतनी पावर उतने से पानी में, वो एक घूंट पानी में, तो पूरा ग्लास पानी जो पियेंगे और दिन में इतनी बार पियेंगे, और अगर कोविड हो गया तो डॉक्टर साहब ने कहा है हाइड्रेटेड रहना है, तो हम और ज्यादा पानी पियेंगे, जूसेस पियेंगे, लेकिन इमोशनल इन्फेक्शन को साफ करके पीना है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो रसोई के अंदर 24 घंटे, अब कुछ घंटे से नहीं चलेगा, सिचुएशंस बदली हुई है ना, तो 24 घंटे हाई एनर्जी वर्ड्स चलने चाहिए।
तो परमात्मा के याद के गीत, प्रेयर्स, मंत्र, भजन, स्पिरिचुअल टॉक्स, जो अच्छा लगे, पूरा दिन चलना चाहिए। इवन रात को जब हम रसोई में नहीं हैं तो भी वो चलना चाहिए। तो एक छोटा सा सिस्टम लें, उसको रखें, लूप में डाल दें, वो पूरा दिन चलता रहे। प्रसाद मंदिर में, गुरुद्वारे में लंगर ऐसे ही बनता है, इसीलिए वो लंगर और प्रसाद बन जाता है। तो पूरा दिन वो चले। जो खाना बनाने वाले हैं उनको ध्यान रखना है कि जब वो खाना बना रहे हैं घर में न्यूज नहीं चल रही हो उस समय, वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि हमारे घर छोटे-छोटे होते हैं, तो यहाँ के कमरे में न्यूज चल रही है, साथ के कमरे में खाना बन रहा है, तो वो शब्द सारे कहाँ आने वाले हैं, वो यहीं आ जाएंगे। तो सबको बता दिया जाए ये एक घंटा मुझे भोजन नहीं, मुझे प्रसाद बनाने के लिए चाहिए, मुझे घर में कोई और मीडिया नहीं चलना चाहिए इस समय, give me this one hour, मुझे ये एक घंटा दो सिर्फ। तो वैसे तो किसी के भी घर में वैसे ही नहीं चलनी चाहिए न्यूज, लेकिन खाना बनाने के time no news, no serial, घर टूट रहे हैं, लोग धोखा दे रहे हैं, no serial, no movie, no movie songs, no movie songs, क्योंकि अभी के समय के कोई भी गीत या मूवी में कोई हाई वाइब्रेशनल वर्ड्स नहीं है और प्रसाद बन रहा है, तो उतनी सैंक्टिटी के साथ बनाना है जितना आप प्रसाद बनाते। हर एक घर में कभी ना कभी कोई फेस्टिवल में पूजा के दिन भोग बनता है, और उस दिन हम कैसे तैयारी करते हैं ना, बिल्कुल वैसी तैयारी अब रोज करनी है। तो तन की सफाई, रसोई की सफाई, मन की सफाई, तो परमात्मा के याद के गीत चले। भोजन बनाते समय हम फोन पे किसी के साथ बात नहीं करेंगे। It is a strict no no, absolutely no no talking on the phone, क्योंकि मेजोरिटी फोन कॉल घुमा फिरा के कोविड तक पहुंच ही जाते हैं किसी ना किसी तरह। तो अगर मैंने कान में ईयरपीस लगा दिया, पॉकेट में अपना फोन रख दिया, क्योंकि खाना ही तो बनाना है, उसमें यहाँ से कुछ चाहिए नहीं होता, तो हम बातें करने लग जाते हैं। बातें करते करते बातों में जाएगा, आज देखा था टीवी पर इतने उस ऑक्सी-, उस हॉस्पिटल में तो ऑक्सीजन ही नहीं पहुंचा ना, मैंने सुन लिया, किसी ने बोल दिया और वो खाने में चला गया, फिर बाकी वो सारी कॉन्वर्सेशंस। तो जब हम वो खाएंगे तो हमारे अंदर ये थॉट आना कि मुझे हुआ ऑक्सीजन नहीं मिला, तो ये बहुत नेचुरल है। ये थॉट आना नेचुरल है क्योंकि ये कड़छी घुमाते घुमाते थॉट अंदर डाली गई है, अनअवेयर, अनइंटेंशनली, लेकिन ये थॉट गई है। तो एक घंटा अपने को आइसोलेट करके भोजन बनाना है, which means no TV, no songs, no phone calls. Phone तो रसोई में आना ही नहीं चाहिए, हाइजीन वाइज भी और वाइब्रेशनल वाइज भी। फोन रसोई में नहीं आता। रसोई के दरवाजे को बंद कर दीजिए अगर है दरवाजा, ताकि और लोग जो बातें कर रहे हैं, इतना प्रोटेक्शन से हम भोजन बनाएं।
और फिर जो बना रहा है वो सिर्फ और सिर्फ परमात्मा को याद करते हुए आप जो प्रार्थना करते हैं, जो मंत्र बोलते हैं, और फिर साथ-साथ ये वाले थॉट्स भी डाल सकते हैं। शक्तिशाली मन है हम सारे, हर एक मन शक्तिशाली है, हर एक मन शांत है, हर एक मन निडर है, निर्भय है। परमात्मा हमारा रक्षक है, उसकी सुरक्षा कवच इस पूरे घर के चारों तरफ है, हर एक के चारों तरफ है। हम निर्भय हैं, हर एक का शरीर निरोगी है, स्वस्थ है और हमेशा रहेगा। अगर आपके घर में किसी को कोविड है तो और ज्यादा डालिए, निरोगी है ये नहीं डालिए हाय कोविड है इसको मैं प्रोटीन दे दूं, इसको दें, लेकिन कोविड वर्ड बोल के नहीं देना है, ये वर्ड को हटाना है। We are talking about health, not about disease. The disease word should not go into the food. तो और अच्छी शक्ति, निरोगी है, परफेक्ट हेल्दी बॉडी है, ब्रीदिंग तो बिल्कुल नेचुरल है, लंग्स तो बिल्कुल परफेक्ट चल रहे हैं। इवन अगर किसी का मन ये थॉट्स नहीं क्रिएट कर पाता है, आप खाने के थ्रू उनको वो थॉट दे सकते हैं। भोजन में इतनी पावर होती है कि लोगों के मन परिवर्तन हो जाते हैं। और पानी, घर के पानी में जरूर ये सारी वाइब्रेशन जानी चाहिए। तो पूरा पानी जिसमें आप इकट्ठा करते हैं, जो पानी सारा दिन सब पिएंगे, आप उस पानी का जो वो होगा उसके साथ खड़े होकर आप विशेष मेडिटेशन कीजिए, विशेष ये थॉट्स उस पानी के अंदर डालिए। तो ये उनकी जिम्मेवारी है जो रसोई संभालते हैं। उसके बाद हर एक की जिम्मेवारी है जब वो भोजन खाना शुरू कर रहे हैं या वो पानी पीना शुरू कर रहे हैं। हम अब पांच सेकंड का पॉज लिए बिना, अब अगर हमने अपने मुंह में कुछ डाला तो फिर अपने आप को बताना मैंने डर वाली इन्फेक्शन कैच कर ली। वो चार पांच सेकंड का पॉज हमेशा कंपल्सरी था, लेकिन इस समय तो बहुत बहुत कंपल्सरी है, बहुत बहुत कंपल्सरी है, because it's fear in the air. तो खाना खाने से पहले, पानी पीने से पहले, अगर आप दवाई खा रहे हैं तो दवाई खाने से पहले तो बहुत जरूरी है। वो दवाई को देखकर पहले तो शुक्रिया कीजिए, कभी नहीं थॉट क्रिएट कीजिए इससे मुझे एसिडिटी होती है, ऐसे कोई सोच के खाएगा दवाई? लेकिन हम बोलते हैं लेकिन होती है ना तो मैं कैसे नहीं सोचूं, होती है ना इसीलिए नहीं सोचना है, नहीं तो सोच से भी होने लग जाएगी। तो दवा खाते हुए इस दवा का कितना शुक्रिया, इस इलाज का कितना शुक्रिया। पिछले साल तक तो इतना इलाज भी नहीं पता था जितना आज इतनी क्लैरिटी है, कितना कितना शुक्रिया। और ये दवा में परमात्मा की शक्ति भरी हुई है, ये मुझे सिर्फ और सिर्फ सेहत देती है। ऐसे थॉट्स लेकर खाना है तो बाकी सारी चीज क्लीन एंड एनर्जाइज कर दिया। जो पंडित जी मंदिर में करके आपको देते हैं, हमें हर एक को करना है। For every glass of water, every cup of milk, every glass of juice, every cup of tea coffee अगर आप पीते हैं, और हर खाना, इवन अगर आप एक एप्पल उठाएंगे, सेब उठाएंगे खाने, आपको फिर से करना है। अब कई बार लोगों को लगता है तो बहुत ज्यादा हो जाता है, दिन में इतनी बार करना है। अगर दिन में इतनी बार हाथ धोना है तो दिन में हर चीज को भी धोना है। हाथ धोने के लिए तो 20 सेकंड बताया हुआ है, 20 सेकंड धोना है, ये तो सिर्फ 4-5 सेकंड करना है। और जितनी बार रिपीट करेंगे ना तो यहाँ पर वो और पक्का होता जाएगा। तो संकल्प से सिद्धि हो रही है, तो जितनी बार हमें चांस मिल रहा है उस संकल्प को रिपीट करने का, उतना याद रखें कि यहाँ प्रोग्रामिंग भी हो रही है, यहाँ प्रोग्रामिंग भी हो रही है, वो मेरे नेचुरल थॉट्स बनते जाएंगे। एंड ऑफ कोर्स सात्विक खाना खाना है, मतलब वैसे हमें तामसिक भोजन कभी नहीं खाना चाहिए, लेकिन इस समय कैसे खा सकते हैं, कैसे खा सकते हैं हम वो भोजन, कैसे खा सकते हैं जिसके अंदर किसी की मृत्यु है, जिसके अंदर किसी का डर है, अपने डर को खत्म करना चाहते हैं और किसी के डर का भोजन खा लेंगे तो फिर डर कैसे जाएगा?
लेने
नहीं जा सकता। तो बिल्कुल स्ट्रिक्ट हो जाएं, ये नहीं अपने आप को कहें नहीं ये तो हेल्थ होता है, इसमें तो प्रोटीन्स होती है, मुझे कोविड है तो मुझे प्रोटीन्स की जरूरत है, तो मुझे चलो और कुछ नहीं तो एक अंडा तो खा ही लेना चाहिए। ये एक्सक्यूजेस अपने आप को नहीं देना। अपने डॉक्टर से पूछें कि डॉक्टर मैं स्ट्रिक्ट वेजिटेरियन हूँ, अब आप मुझे बता दीजिए कि मुझे क्या-क्या खाना है। और एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन है देश में जो स्ट्रिक्ट वेजिटेरियन है और वो कोविड से बहुत अच्छे से ठीक होकर और, और बीमारियों से भी बहुत अच्छे से ठीक होकर आते हैं। तो ये सारे बिलीफ सिस्टम कि मुझे तो खाने का मन नहीं है but this is for my health, सिर्फ शरीर नहीं मन को हेल्थ देनी है और शरीर को भी वाइब्रेशन अच्छे देने हैं। वो पशु जो इतना हेल्पलेस था, आज you know majority vibration क्या लग रही है लोगों को, हेल्पलेस, बड़ी हेल्पलेस वाली फीलिंग आ रही है। तो हेल्पलेस वाला खाना नहीं खा सकते। तो helpless, fear, anxiety, violence, death, this खाना कुछ भी नहीं अपने आप को कि थोड़ा सा सूप, थोड़ा सा अंडा, no, we don't even take those words, but वो सब बोलना नहीं है, बिल्कुल बोलना नहीं है। तो कोई भी तामसिक चीज ना खानी है ना पीनी है। डिविनिटी के साथ अपने मन और शरीर का इलाज करना है। जितनी प्योरिटी हम अपने मन और शरीर में लाएंगे उतना हमारी हीलिंग बहुत अच्छी होगी, और जैसे डॉक्टर मोहित भैया ने बताया उतना हमारा इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग होता है। तो जिनका इलाज हो रहा है उनका भी स्ट्रांग हो रहा है और जिनको कुछ नहीं है उनका भी स्ट्रांग हो रहा है। तो स्ट्रांग हो रहा है तो कोविड आएगा नहीं, आ गया तो आके चला जाएगा, इतना सिंपल हो जाएगा क्योंकि हमारी प्रेपरेशन इतनी अच्छी थी। एक और चीज का ध्यान रखना, मन का भोजन, which means हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस, हमारे को पास्ट बैगेज भी क्लियर कर देना चाहिए इस समय। कई बार पुरानी बातों की चोट, पुरानी बातों की गिल्ट, पुरानी बातें बहुत सारी पकड़ के रखी हैं, बचपन में ये हुआ या ये ये हुआ, कुछ ट्रॉमा होते हैं पुराने, वो सबको हील कर दीजिए इस समय, क्योंकि वो भी ना एक बहुत हैवी वाइब्रेशन हमारे माइंड एंड बॉडी पे डालता है। तो we need to cleanse our self completely. तो कोविड से रिलेटेड नेगेटिव तो नहीं, लेकिन पुरानी बातें नेगेटिव भी जो है, कुछ भी यहाँ पर अपने आप को काउंसिल कीजिए, समझाइए, उस पर मेडिटेट कीजिए और उसको रिलीज कीजिए, और उसको रिलीज कीजिए। और सारा दिन की कॉन्वर्सेशंस में भी हम कोविड के बारे में तो नहीं बात कर रहे, लेकिन बाकी कॉन्वर्सेशंस भी सकारात्मक रहनी चाहिए। मतलब किसी की निंदा हो रही है और ऐसे ही किसी के बारे, वो भी अभी तो बिल्कुल नहीं। तो इसलिए कोविड एक्चुअली समय है जो संस्कार परिवर्तन कर सकता है, संस्कार परिवर्तन कर सकता है, मन और शरीर की हीलिंग कर सकता है। एंड सोशल मीडिया पर ध्यान रखिए, हमें बहुत सारी चीजें दिखाई दे रही हैं जिसमें हमारे पास बहुत स्ट्रॉन्ग ओपिनियंस हैं। इनको ऐसा नहीं करना चाहिए था, इसको ऐसा नहीं करना चाहिए था, इस लीडर को ऐसा नहीं करना चाहिए था, इस एडमिनिस्ट्रेटर को ऐसा नहीं करना चाहिए था, इन डॉक्टर्स को ऐसा नहीं। We have a lot of opinions and घर बैठ के ओपिनियन रखना काफी इजी भी होता है क्योंकि हम उस सिचुएशन में है ही नहीं। तो हम तो अपने चार के घर में भी पैनिक हो जाते हैं अगर एक को 99 बुखार हो जाए, तो घर में रहकर ओपिनियन रखना बहुत ईजी होता है। That's one. Second, हर एक जिस जिस रोल में है वो अपनी अपनी कैपेसिटी से बेस्ट ही कर रहे होंगे। इंटेंशन तो किसी की गलत हो ही नहीं सकती, किसी से गलती हो सकती है लेकिन इंटेंशन गलत नहीं हो सकती। ये दोनों बातों में हमेशा क्लैरिटी रखनी है। इंटेंशन इस समय किसी की गलत नहीं होगी, गलती हो सकती है। हमें अगर फीडबैक देना है हम फीडबैक अपना भेजें, ओपिनियन देना है भेजें, लेकिन ये criticism, constant criticism, constant blame, constant abusive vocabulary, ऐसी भाषा यूज हो रही है जो सुनी भी नहीं जाती है, और फिर उसको बाकी सब लोग सुन रहे हैं और पढ़ रहे हैं और देख रहे हैं। तो कुछ लोग लिख रहे हैं, बोल रहे हैं, बाकी सब उसको सुन पढ़ देख रहे हैं, फिर उसको फिर मनन करते हैं, फिर उसको कॉन्वर्सेशन में लाते हैं। Don't we have enough negativity around us कि हम ये और एडिशनल नेगेटिविटी भी क्रिएट करते हैं? दुआएं दो, अगर हम दुआएं देंगे सबको, किसी की गलती भी कोई कर रहा होगा ना, उसको अच्छी आइडिया आ। कभी हमने सोचा अगर 130 करोड़ का देश किसी को लेकर शिकायत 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 इल्जाम करता जाएगा तो वो आत्मा सही सोचना भी चाहेगी तो सही नहीं सोच पाएगी, क्योंकि इतनी कलेक्टिव वाइब्रेशन जा रही है। कैसे हम कर सकते हैं? डॉक्टर्स अपनी कैपेसिटी से ज्यादा कर रहे हैं, हम उनके बारे में भी शिकायत करते हैं, हम उन पे भी डाउट करते हैं, हम उनके बारे में एलिगेशंस लगाते हैं। अगर आज वो गिव अप कर दें, can we just visualize? It is so easy for them to say, okay, I want to take care of myself and my family, I quit my job, simple. एक जॉब ही तो क्विट करनी है और तो कुछ करना नहीं उनको। They can also do that. तब हम क्या करेंगे? तो दो ही वर्ड्स चाहिए इस समय, शुक्रिया और दुआएं, शुक्रिया और दुआएं। हर एक जो सेवा इस समय कर रहा है उसको शुक्रिया और दुआएं। हमारी शुक्रिया और दुआएं, अगर कोई गलती हो भी रही होगी उसको ठीक कर देगा, उसको ठीक कर देगा। लेकिन हमारी शिकायतें और निंदा और अब्यूसिव भाषा अगर कुछ ठीक भी हो रहा होगा तो उसको गलत के डायरेक्शन में ले जाएगा। That's the power of millions of minds vibration. So हर प्रकार की नकारात्मकता से अपने आप को दूर रखना है, not just Covid information, just total total नकारात्मकता से अपने को दूर रखना है। एंड इस चेन को भी काटना है जो हम हर एक के ऊपर क्रिटिकल ब्लेम और अब्यूजिव कमेंट्स लिख रहे हैं। कंस्ट्रक्टिव फीडबैक लिखकर भेजिए, but vocabulary needs to be taken care of, very important.
जब आप ये बात कह रहे थे तो एक चीज जो हम अक्सर सुनते आए हैं, डॉक्टर से भी सुनते आए हैं, ब्रेक द चेन, कि हम चेन को ब्रेक करें। तो यहाँ पर आपने बोला कि एक तो जो चीज़ें हम डर के वाइब्रेशन से घर में आ रही हैं उन चीज़ों को ब्रेक करते हैं, हम फिजिकली चीज़ों को बाहर रखते हैं और फिर बाद में उसको अंदर ले आते हैं। आ, हम बार बार अपने हाथ धुलाई करते हैं, तो अब शायद मन की धुलाई का भी समय देना है। कुछ भी खाते हैं तो हाथ धोते हैं, तो ऐसे मन को भी धोना है, वो पाँच सेकंड के लिए कुछ पॉजिटिव अंदर डालना है माइंड में ताकि वो फ्रेश चीज़ें आए। आपने बहुत खूबसूरत बात ये भी बताई कि भाई जो भोजन बना रहा है उनके ऊपर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो खा रहे हैं उनके ऊपर भी उतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसे प्रसाद समझ के, पानी को भी जो पी रहे हैं उसे अमृत समझ के, उसे हाई वाइब्रेशन से पीना चाहिए। और आपने अभी अभी जो बात कही कि हम बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म में जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा अब्यूजिव लैंग्वेज या फिर आ, हर जगह हम क्रिटिकल होकर गलतियों को ही देखते रहें और उसी चीज़ों पर चर्चा करें, तो ये भी सही नहीं है। भले व्यक्ति कोविड में है या नहीं है, उन सबको इस चीज़ को बदलने की अब आवश्यकता है। आज के वातावरण के हिसाब से मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं जो हम अपने आप की सुरक्षा के लिए कर सकते हैं। मैं डॉक्टर मोहित के पास जाना चाहता हूँ। डॉक्टर मोहित, अगर कुछ चार पांच चीज़ें आप हमें लिस्ट आउट कर दें कि ये स्टेप्स हैं आप अपनी सुरक्षा के लिए करें, कुछ ये कॉन्क्रीट स्टेप्स हों, चार पांच स्टेप्स आप जो हमारे दर्शकों को बता सकें।
देखिए, जब सिचुएशन बाहर सब तरफ टर्बुलेंट होती है, जब तूफान बहुत ज़्यादा तेज़ होता है, तो आप तूफान को संभालने की कोशिश नहीं करते हैं, आप स्वयं को संभालने की कोशिश करते हैं। और उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि अपने मन की मनोस्थिति को बड़ा स्थिर रखना। तो जैसे मैंने पहले भी इस बात का जिक्र किया था, और मैं यही कहना चाहता हूँ कि ये समय है कि हम लोग अलर्ट रहें, बहुत अलर्ट रहें, सजग रहें कि एक एक चीज़ जो हमारे अराउंड चल रही है, अपने सिम्टम्स को ऑब्जर्व करें और अपने परिवार वालों के सिम्टम्स को भी रेगुलरली ऑब्जर्व करें। केवल अपनी तरफ नहीं ध्यान, लेकिन जो व्यक्ति आपके संपर्क में आ रहे हैं वो भी क्या प्रोटेक्टेड हैं, उस चीज़ का भी आप ध्यान रखें। तो ये अलर्टनेस जो है शारीरिक रूप से हमको बहुत सजग प्रॉपर तरीके से इस बीमारी से बचाएगी। और इसी तरह अपने संकल्पों को भी प्रॉपर अलर्ट रखें, उनको कभी भी कमजोर नहीं होने दें। जैसे आपने बहुत सुंदर बातें सुनी कि संकल्पों को पॉजिटिव डायरेक्शन दे, रोज उनको प्रोग्राम करते जा रहे हैं, उनको बार बार रिक्रिएट करें, उनको सकारात्मक की तरफ लेके जाएं।
क्योंकि ये समय है कि हम सब एक दूसरे के लिए ग्रज होल्डिंग नहीं करेंगे, हम सब हाथ एक दूसरे का पकड़ के ही साथ आकर ही हम विजयी बन सकते हैं। दूसरी बात, ये आप समझिए कि डॉक्टर केवल वो डॉक्टर नहीं जो कि शारीरिक रूप से ट्रीट कर रहे हैं, लेकिन आप सब भी डॉक्टर का रोल अदा कर रहे हैं। हम उन डॉक्टर्स को कहेंगे कि वो डबल डॉक्टर हैं क्योंकि वो शरीर का भी रोल प्ले कर रहे हैं, उनकी बीमारी को भी ठीक कर रहे हैं। लेकिन अगर आप घर में बैठकर सब लोगों का ध्यान रखते हैं, अपना ध्यान रखते हैं, सिम्टम्स को ऑब्जर्व करते हैं, तो ये किसी बड़ी डॉक्टरी से या हेल्थ केयर वर्कर से कम काम नहीं है, क्योंकि आप अपने को प्रोटेक्ट करके, डॉक्टर का क्या कार्य होता है कि वो इन्फेक्शन को दूसरों को भी रोकने जाने से रोके और स्वयं को भी प्रोटेक्ट करे। तो ये कार्य आप करेंगे तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। और तीसरा जो मैं आपको बताना चाहूंगा कि स्टेबल रहें, बहुत आराम से, इजी, बीमारी आई है कोई बात नहीं, हिलाने की कोशिश कर रही है, लेकिन मेरी मन की स्थिति पावरफुल है, मुझे अलर्ट रहते हुए पांचों स्टेप्स का ध्यान रखना है। टेस्टिंग करनी है, डायग्नोज करना है, टेस्टिंग करनी है, आइसोलेट करना है और उसको सिस्टम को क्लीन अप कर देना है, कंप्लीटली क्लीन अप कर देना है। और 95% तो साइंस कहती है, अगर मैं अपने मन की शक्ति उसमें ऐड कर देता हूं तो शायद इस परसेंटेज को मैं अपने लिए तो कम से कम 100% भी फिक्स कर सकता हूँ। इतनी शक्ति तो है ही ना, 95 टू 90% तो साइंस भी कह रही है। 10% थोड़ा आप भी कार्य करिए, अपनी तरफ से कह दीजिए कि भाई मैं 100% इससे विजय प्राप्त करूंगा। और लास्ट चीज, ये जो संकल्प आज आप सुन रहे हैं, इन संकल्पों को अपने तक मत रखिए। फॉरवर्ड बटन दबाने की हमको बहुत आदत पड़ गई है, सवेरे से शाम हम फॉरवर्ड बटन ही दबाते हैं, इधर से मैसेज आता है उधर फॉरवर्ड, उधर से आता है इधर फॉरवर्ड। तो कभी-कभी हम इस समय पर अच्छे मैसेजेस को फॉरवर्ड कर सकते हैं, अच्छी बातों को फॉरवर्ड कर सकते हैं, वो नहीं जो पेस्टेड मैसेजेस आते हैं, लेकिन ये मैसेज जो आपके अनुभव युक्त हैं, जिनको आपने अपने संकल्पों के द्वारा आपने कैसे इस बीमारी को जीता है, लोगों को इस अनुभव के द्वारा खड़ा करें, उनके उत्साह को जागृत करें, उनकी बुझी हुई ज्योति को, जो उनकी आशा का दीपक बुझ रहा है, उसको आप जागृत करें। दोस्तों, ये बात सदा समझ में रखिएगा कि प्यार का दीपक बुझ सकता है, हाँ, विश्वास का दीपक बुझ सकता है, लेकिन जब तक आशा का दीपक हमारे जीवन में चला है तो सारे दीपक पुनः जागृत हो सकते हैं। ये हमारे ऊपर है, ये हमारे ऊपर है। तो वो आशा का दीपक जलाने के लिए अपने मन को सजग रखना, अपने मन को स्थिर रखना, अपने मन को सकारात्मक रखना, अपने मन को स्टेबल रखना, बैलेंस्ड रखना और पॉजिटिव रखना, यही मैसेज है। ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल्स आ रही हैं, आप अलर्ट रहिए, सुनते जाइए, कोई और प्रश्न है पूछिए, लेकिन चिंता मत करिए, बिल्कुल चिंता मत करिए। इस बीमारी को जाना निश्चित है, क्योंकि किसी ने बहुत सुंदर कहा है कि even the toughest of the storms get tired, है ना। तो आने वाले सवेरे को कौन रोक सकता है? ये तूफान है तो वो भी ठंडा पड़ेगा ही पड़ेगा, लेकिन उस तूफान में हम ना बह जाएं, इसको हमें ध्यान रखना है।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मोहित। और मैं यही बात सिस्टर शिवानी से भी पूछना चाहता हूँ कि हमने बहुत अच्छी बातें आज सुनी हैं कि हम अपने छोटे-छोटे कदमों से एक सुरक्षा कवच बना सकते हैं। हमने अपने आइसोलेशन के टाइम पे हमारा विचार क्या होना चाहिए, हमारे मन में क्या संकल्प होने चाहिए, उसके बारे में हमने सोचा। हमने अपने लाइफस्टाइल को कैसे बनाना है, अपनी दिनचर्या में शुरुआत कहाँ से करनी है, जल्दी सोना है, जल्दी उठना है, एक्सरसाइज करना, मेडिटेशन करना, सुबह उठते ही ग्रैटिट्यूड के फीलिंग से, धन्यवाद की फीलिंग से हम शुरू करें। जो कुछ भी खा रहे हैं वो सात्विक हो, बनाने वाले खाना सात्विक बनाएं, पॉजिटिव एनर्जीज के साथ, हाई एनर्जी के साथ हम खान पान पे अटेंशन दें। टीवी इंफॉर्मेशन जो हमारे पास आ रहा है उसमें हम सब कुछ पॉजिटिव एनर्जी से फ्लडेड चीज़ों को ही लें, कुछ भी नेगेटिव हमारे आसपास नहीं हो, इस बात का ध्यान रखें। आपने ये भी बात कही कि क्रिटिसिज्म नहीं चाहिए, जो भी चीज़ें नेगेटिव हमारे पास है, जो कुछ गलत हो रहा है उसके बारे में हमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, हम हर चीज़ को सकारात्मक तरीके से लेना करें। अब ये जो चीज़ें हैं ये हमने बहुत अच्छी चीज़ें सीखी है, इससे सुरक्षा कवच बन सकता है। मेडिटेशन के यूज़ के बारे में आपने बताया। जाते जाते हमारे दर्शकों को ये कुछ ऐसे कॉन्क्रीट स्टेप्स जो वन टू थ्री फोर फाइव कुछ ऐसी चीज़ें हम करें जिससे एक कंप्लीट सुरक्षा कवच हम अपने लिए और अपने आसपास सभी लोगों के लिए बना सकें, ऐसे कुछ चीज़ें आप हमें शेयर करें।
ये सब स्टेप्स हमने देख लिए, ये सिर्फ उनके लिए नहीं है जिनके घर में वो कोविड आया हुआ है, ये सबके घर के लिए है, हर एक के लिए है। तो सुबह उठकर शुक्राना, उसके बाद मेडिटेशन। मेडिटेशन नहीं सीखा है तो अब सीख लेंगे, और जब तक मेडिटेशन नहीं सीखते हैं तब तक सुबह सिर्फ सकारात्मक संकल्प शुरू कीजिए, जिसको हम पॉजिटिव अफर्मेशंस कहते हैं। इस समय के लिए कुछ सकारात्मक संकल्प, I am a powerful being, मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ, मैं सदा शांत हूँ, स्थिर हूँ। वेरी इंपॉर्टेंट, शांत हूँ, स्थिर हूँ, निडर हूँ। निश्चय है मुझे संपूर्ण परमात्मा पर और अपने भाग्य पर। मैं निर्भय हूँ, निडर हूँ, मेरा शरीर निरोगी है, स्वस्थ है और हमेशा रहेगा। ये एक अफर्मेशन है, ये एक संकल्प है। फिर परमात्मा की दुआओं का सुरक्षा कवच मेरे चारों तरफ है, और फिर इस सुरक्षा कवच को परिवार के हर सदस्य के अराउंड भी ड्रॉ करिए। एक डिवाइन लाइट का एनर्जी सर्कल अपने परिवार के हर सदस्य के अराउंड ड्रॉ कीजिए, ताकि आपके मन में ये थॉट भी नहीं आना चाहिए अगर इनको हो गया तो। अगर हो गया हमने सारा सीख लिया कैसे संभालना है, लेकिन अगर इनको हो गया तो ये थॉट की हमें जरूरत नहीं है। जब होता है उसके बाद हम ध्यान रखेंगे, जब तक नहीं हुआ है हम थॉट भी नहीं क्रिएट करते। तो परिवार के हर सदस्य के अराउंड वो सुरक्षा कवच ड्रॉ कीजिए कि ये निरोगी हैं, इनका मन शक्तिशाली है और ये परमात्मा की शक्तियों से सुरक्षित हैं। फिर वो सुरक्षा कवच आप जिनको जानते हैं उनके अराउंड ड्रॉ कीजिए और फिर आप सबके अराउंड ड्रॉ कीजिए, पूरे देश पूरी सृष्टि के अराउंड ड्रॉ कीजिए। हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट, सभी इस समय जो सेवा पर हैं, उनकी गलतियां ढूंढना, उनकी निंदा करना तो बहुत सहज लगता है ना। क्यों ना एक क्षण उनके लिए रोज दुआ करें कि परमात्मा की शक्तियां इनके साथ हैं, ये हमारे लिए सेवा पर हैं, ये हमेशा सुरक्षित हैं, इनका मन शक्तिशाली है, इनका शरीर निरोगी है, इनका हर निर्णय, इनका हर निर्णय कल्याणकारी है। ये दुआ हम रोज करें कि इनका हर निर्णय, इनका हर कर्म कल्याणकारी है। जिन लोगों की स्पेसिफिक कुछ लोगों की अगर आपको गलतियां सारा दिन दिखाई देती हैं या सुनाई देती हैं, आपको नहीं पता ले, उनको याद करके उनको दुआ कीजिए कि इनका हर निर्णय कल्याणकारी है, ये भगवान के इंस्ट्रूमेंट्स हैं, वो इनको टच करेगा कि क्या राइट कर्म करना है पूरे देश के लिए, 130 करोड़ देश। Give them blessings, everything will change. Their whole vibration can change of anybody if anybody unintentionally unaware is making a little mistake. तो ये हम सुबह सुबह सबके लिए मेडिटेशन करते हैं, फिर हम कम से कम आधा घंटा स्पिरिचुअल स्टडी करते हैं। वैसे तो एक घंटा, तो आधा घंटा परमात्मा का ज्ञान, ईश्वरीय महावाक्य भरने हैं, सात्विक भोजन करना है, कंटेंट कंजम्पशन पूरी तरह से रिस्ट्रिक्ट करना है कि कुछ भी नकारात्मक अंदर नहीं जाए। रात को सोने से पहले फिर से हमें 15 मिनट कम से कम फिर से मेडिटेशन करनी है या ये अफर्मेशंस रिपीट करनी है। हमारी फर्स्ट थॉट और लास्ट थॉट बहुत इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि उस टाइम पे हमारा सबकॉन्शियस माइंड खुला होता है। सारा दिन में जो हम थॉट्स करते हैं ना, वो जैसे बीज ऊपर जाता है और गिर जाता है, लेकिन सुबह और रात का जो समय है बीज अंदर जाता है, वो थॉट अंदर जाता है। तो सुबह की पहली सोच और रात को सोने के पहले आखिरी सोच, ये आपके व्यक्तित्व पर असर कर देगी। गलती से भी सोने से पहले ये थॉट नहीं क्रिएट कर लेना, बहुत दर्द हो रहा है, ये गलत थॉट क्रिएट हो गई सोने से पहले, वो रा-, 6 घंटे ये थॉट प्रोसेस होगी, बहुत दर्द हो रहा है, बहुत दर्द हो रहा है, ऑक्सीजन इतना। रात को सोने से पहले कितना भी दर्द हो रहा हो, आपको ये थॉट क्रिएट करने, मेरा शरीर परफेक्ट है, मेरा शरीर निरोगी है, परमात्मा की शक्तियां मेरे शरीर के अंग अंग में जाकर मुझे स्ट्रांग बना रही है, मेरा इम्यूनिटी सिस्टम परफेक्ट है। एंड अगर किसी की बॉडी में वो चीज आई हुई है, वो सोने से पहले उसको डिसअपियर होता हुआ देखें कि वो शक्ति अंदर गई एंड वो फिनिश हो गया है पूरी। उसका ड्राइंग तो हम सारा दिन देखते रहते हैं ना हर जगह, तो वो वीडियो गेम की तरह खेलना है कि गॉड्स पावर अंदर जाती है और वो जो गोला दिखाई दे रहा है ना वो फिनिश हो गया पूरा। इसको विजुअलाइज करना है, it will get happening here.
एक आखिरी चीज जो मैं पूछना चाहता हूँ वो ये है कि कुछ अनफॉर्चुनेट सिचुएशंस ऐसे होते हैं जहां पर हमारे किसी मित्र या संबंधी, हमारे किसी फैमिली मेंबर को हम खो देते हैं। आ, बहुत सारे लोगों का ये प्रश्न है कि ऐसे समय पर हम कैसे पॉजिटिव रहें, क्योंकि लॉस तो है, ग्रीफ तो है। देखने को मिल रहा है कि कोई व्यक्ति हमसे जुदा होकर आगे जा रहा है, किसी व्यक्ति ने आ, अपना देह छोड़ा है, तो ऐसे समय पर हम उनके लिए क्या कर सकते हैं? ऐसे समाचार भी आते हैं, लोग फोन कॉल्स पे बताते हैं या मैसेज मिलता है कि फलाने व्यक्ति हैज मूव्ड ऑन। तो ऐसे समय पर हम क्या सोचें, क्या करें उस समय पर, ये एक सोचने वाली बात है। और इस ग्रीफ और लॉस को हम कैसे डील करें, इसके बारे में आप अपने थॉट शेयर करें।
हम सारा दिन में अपने फ्रेंड्स, फैमिली या न्यूज़ पर कहीं ना कहीं हमें पता चलेगा कि किसी को हुआ है या किसी को ऑक्सीजन डाउन हुआ है या किसी ने अपना शरीर छोड़ा है ना। That is the time which is very very important कि जैसे ही हमें ये बात पता चलती है, मेरा फर्स्ट संकल्प एक दुआ होना चाहिए, क्योंकि दो ही चीजें हो सकती है उस समय, या तो वो इंफॉर्मेशन मुझ पर रजिस्टर हो जाएगी या परमात्मा से कनेक्ट करके वो दुआ क्रिएट करके उन पर रजिस्टर हो जाएगी। तो वो रियलिटी मुझ पर नहीं रजिस्टर हो, लेकिन वो ब्लेसिंग मेरे थ्रू भगवान की उन पर रजिस्टर हो जाए। दूसरी चीज हमें पता होना चाहिए कि जो आत्माएं इस समय शरीर छोड़ रही हैं, बहुत सारे आत्माएं शरीर छोड़ रही हैं, और शरीर छोड़ने का प्रोसेस तो कभी भी किसी के लिए भी इजी नहीं होता। आत्मा एक क्षण में सडनली अपना सब कुछ खो देती है। तो for most, because we are not prepared for death, for most death is a very painful experience, क्योंकि सब कुछ छूट जाता है, शरीर, फैमिली, सब कुछ जो कमाया था। लेकिन इस समय वो थोड़ा सा और भी पेनफुल है, और भी पेनफुल है। एक तो अच्छे भले थे, थोड़ा सा बुखार हुआ, चार दिन में आईसीयू में पहुंच गए। आईसीयू में जाने से पहले सोचा तो था नहीं कि फिर से नहीं मिलने वाले किसी को, तो कोई तैयारी भी नहीं की थी, किसी को कुछ बोला नहीं। आईसीयू में थोड़े दिन रहे और पता ही नहीं चला, आत्मा वेंटिलेटर पे थी और चले गए। Now this is very painful for many, क्योंकि एंड के समय उनके साथ कोई नहीं था, और जो खोते हैं अपने किसी परिवार के सदस्यों को, उनको भी ये बहुत ट्रॉमा हो रहा है कि हम एंड में उनके साथ नहीं थे जब वो जा रहे थे, हम उनका हाथ पकड़ के बैठ जाते उनके साथ, हम दो मिनट उनको बात ही कर लेते। अ लॉट ऑफ, जिसको कहते हैं ना अनफिनिश्ड थिंग्स, मतलब वो क्लोजर ठीक नहीं हुआ है, जैसे उस कार्मिक अकाउंट का क्लोजर ठीक नहीं होता है। तो ये जो दर्द होता है ये और थोड़ा ज्यादा है उन आत्माओं के लिए। प्लस वो आत्मा ऐसे माहौल में अब शरीर छोड़ रही है जो वैसे ही पेनफुल बहुत ज्यादा है। तो इन सब के लिए तो बहुत बहुत ज्यादा हमें प्रेयर और मेडिटेशन करनी है, बहुत ज्यादा प्रेयर। हम ये सब देखते हैं कि हॉस्पिटल नहीं मिला तो कितनी सफरिंग, ये नहीं हुआ तो कितनी सफरिंग, आत्मा जो इस समय शरीर छोड़ रही है उसको भी पेन की सफरिंग है, तो उनके लिए दुआएं करनी है, उनके लिए प्रार्थनाएं करनी है, उनके लिए विशेष मेडिटेशन करना है। जैसे ही आपको एक इंफॉर्मेशन मिलती है कि so and so soul has left the body, उसी क्षण इसमें नहीं जाए क्या हो गया था, कैसे हो गया, कल तक तो ठीक था, बाद में पूछेंगे जो पूछना है, क्या हो गया था तो हमें पता ही है। इमीडिएटली थॉट, परमात्मा की शक्तियां उस आत्मा के साथ है, वो आत्मा शक्तिशाली है, वो अपने नए अच्छे वाले कॉस्ट्यूम, नई डेस्टिनी में जा रही है। इमीडिएटली, इमीडिएटली, हाँ, फर्स्ट थॉट होनी चाहिए, immediately raise your vibration to blessing, blessing दें उस आत्मा को। और फिर तो अलग से भी विशेष बैठकर सभी आत्माओं के लिए मेडिटेशन करें। हम इस समय विजुअल्स देख रहे हैं कि अंतिम संस्कार जहाँ हो रहे हैं, अब वो विजुअल देखकर यहाँ सिर्फ ट्रॉमा ही रजिस्टर होने वाला है। रियलिटी है, लेकिन हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है उस रियलिटी में कि आपने वो विजुअल देखा तो आपको इमीडिएटली आना चाहिए, इतने सबने शरीर छोड़ा, चलो I have to meditate for them, मुझे मेडिटेशन करनी है उनके लिए, उनके परिवार वालों के लिए। और जिन परिवारों से कोई सदस्य आगे गए हैं अपनी जर्नी पर, उनको भी इस समय, I know ये सुनने में बहुत मुश्किल लगता है कि ऐसे कैसे हो सकता है कि हम, हमें बुरा ना लगे, रोए नहीं। खालीपन तो आएगा ही, वो तो जीवन भर का वैक्यूम है। हमारा family member has moved out, जीवन भर का वैक्यूम है। लेकिन एक होता है याद करना विद पेन और एक होता है याद करना विद लव। तो प्यार से याद करें, दर्द से नहीं याद करें, क्योंकि वो पहले ही बहुत दर्द देख कर गए हैं और अभी भी हवा में बहुत दर्द है। अगर आपको लगता है कि आप उनसे कुछ कहना चाहते थे जो आप नहीं कह पाए, don't worry, आत्मा हर चीज सुन सकती है, वो आपकी हर बात इस समय सुन सकती है। आप ये नहीं थॉट क्रिएट करो कि मैं कह नहीं पाई, आप बैठो साइलेंस में और सारा कुछ कहो। आत्मा की कैचिंग पावर और अंडरस्टैंडिंग पावर शरीर छोड़ने के बाद तो हाईएस्ट होती है, वो हर चीज कैच कर सकते हैं। It is an out of body experience ना, हमें सबको पता है आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस में क्या होता है। तो हर बात जो कहनी है सब कहिए। किसी को क्षमा करना है, किसी से क्षमा मांगना है, शुक्रिया करना है, घर की कोई बातें करनी है, सब कुछ कहिए। प्लीज उनसे ये मत कहिए कि हम तो आपके लिए कुछ नहीं कर पाए, ये थॉट नहीं देना किसी को, हम आपके लिए कुछ नहीं कर पाए, ये हमारी गलती थी, हम आपके लिए हॉस्पिटल नहीं ढूंढ पाए। इसका इम्पैक्ट क्या होता है, इम्पैक्ट पता होना चाहिए। वो जो सोल आगे जा रही है वो अभी कुछ दिनों में एक माँ के गर्भ में एंटर कर जाएगी।
आत्मा तो नया कॉस्ट्यूम लेगी ना, लेकिन नए कॉस्ट्यूम में भी ये सारी थॉट्स पहुंचने वाले हैं। अब वो आत्मा को सिचुएशन की क्लैरिटी तो याद नहीं है कि उस दिन आईसीयू मिला नहीं या एम्बुलेंस, उसको तो उस समय उतनी अवेयरनेस नहीं होती, लेकिन उसको ये सारी थॉट्स मिल जाती हैं, हम आपके लिए कुछ नहीं कर पाए, हम आपकी कोई मदद नहीं कर पाए, हमने तो अपनी जिम्मेवारी ही ठीक से नहीं निभाई, इट इज माई फॉल्ट, ये मेरी गलती है, आप चले गए। ये सारी थॉट्स वो आत्मा कैच कर लेगी और फिर वो आत्मा की प्रोग्रामिंग गर्भ में ये होने लग जाएगी, मेरा परिवार ने मेरे लिए कुछ नहीं किया, मेरे परिवार ने मेरी मदद नहीं की, मेरा परिवार ने मेरा ध्यान नहीं रखा। ये एक सोल जो अपना नया शरीर बना रही है गर्भ के अंदर, वो ये वाइब्रेशन कैच कर लेगी। दो तीन साल के बाद जब वो बच्चा तीन साल का होगा, चार साल का होगा, आप देखेंगे कि इन बच्चों के अंदर अगर उन्होंने जो पास्ट फैमिली है या जो नई फैमिली है, नई फैमिली भी ये कर सकती है जहां वो बच्चा आया है, नहीं तो ये बच्चों के अंदर ये थॉट आ जाएगी, my family does not love me, मुझसे कोई प्यार नहीं करता है, मेरा कोई ध्यान नहीं रखता है, कोई मेरी तरफ देखता ही नहीं है। अब उनकी नई फैमिली कहेगी हम तो तुम्हारे ही चारों तरफ इर्द गिर्द घूमते रहते हैं। ये बच्चे को ये थॉट क्यों आ रही है? ये बच्चे को वहां से वो थॉट आ रही है जो उस समय गर्भ में प्रोग्रामिंग में हो गई। इसको कहते हैं गर्भ संस्कार। तो हमें जो थॉट क्रिएट करनी है ये सही सोच है। किसी ने ऐसा किया कि जानबूझ के ध्यान नहीं रखा? नोबडी, कोई नहीं है जिसने जानबूझकर ध्यान नहीं रखा या जानबूझकर हॉस्पिटल नहीं लेके गए। तो गलत क्यों सोच रहे हैं, गलत क्यों बोल रहे हैं? थॉट को चेंज करो और राइट थॉट वहां मैसेज भेजो। हमने अपनी क्षमता से ज्यादा कोशिश की थी, हम हर जगह गए थे, हम जहां जहां जिसको फोन कर सकते थे, हमने पूरी पूरी अपनी कैपेसिटी से ज्यादा हमने तन मन धन सब कुछ लगा दिया आपके लिए, बिकॉज हम आपसे कितना प्यार करते हैं, हम आपको कितना चाहते हैं, हम कितना चाहते थे कि आप ठीक हो जाए। हम सब ने मिलकर अपनी पूरी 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 कोशिश की थी। This message has to go to the soul, ताकि वो आत्मा की प्रोग्रामिंग होगी, my family loves me so much, मेरा परिवार मुझसे बहुत प्यार करता है, सब लोग मेरा बहुत ध्यान रखते हैं, सब लोगों ने अपना तन मन सारा धन लगा दिया मेरा ध्यान रखने में। Can we see two different programmings कैसे बनेंगी? ये उसके भविष्य, पर्सनालिटी और डेस्टिनी का हिस्सा बनने वाले हैं। ये थॉट नहीं क्रिएट करना, हम अंत समय में आपके साथ नहीं थे, आई एम सॉरी हम आईसीयू में नहीं आ पाए, हमें परमिशन नहीं मिली। चेंज थॉट, हम फिजिकली आपके साथ नहीं थे, मन में हम आपके अलावा कहीं थे ही नहीं, हम मन में आपके अलावा किसको याद कर रहे थे? हम तो सिर्फ और सिर्फ आपके साथ थे, हम आपके साथ हैं और आप हमेशा हमारे साथ रहेंगे। This is the right thought, because this is also reaching. नहीं तो एक छोटा बच्चा ना जैसे जैसे बड़ा हो रहा है उसको डर लग सकता है, वो कहेगा मेरे साथ कोई नहीं है, मेरे साथ कोई नहीं है।
उसके अगर ये थॉट्स मिलेंगे वो कहेगा मैं अकेला हूँ लेकिन सब मेरे साथ है, I am taken care of, I am very safe, I am very protected. तो यहाँ तक नहीं सोचना है, सिर्फ उस आत्मा जो आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट फैमिली मेंबर था उसके भविष्य के लिए भी सोचना है, उसकी न्यू डेस्टिनी के लिए सोचना है, और उसकी न्यू डेस्टिनी में हमारी इस समय की सोच उसके संस्कार की प्रोग्रामिंग में इफेक्ट करने वाली है। So let's radiate only right thoughts, let's remember and pray and meditate for everyone with love, दर्द के साथ नहीं। ये सिर्फ जो आर आई पी हम लिख देते हैं ना हर एक के मैसेज के ऊपर या हर एक के कम, क्या मैसेज, क्या मीनिंग है इसका? रेस्ट इन पीस, इसका कोई मीनिंग नहीं है। इसका मीनिंग है हमें सारी पीसफुल वाइब्रेशंस क्रिएट करनी है ताकि उनकी आगे की जर्नी पर वो पीसफुली जाने वाले हैं। तो वो पीस हमें क्रिएट करनी है जो पीछे हैं, तब वो पीसफुल होंगे जो आगे गए हैं। तो हमारी जिम्मेवारी आगे जो जा रहे हैं उनके लिए भी बहुत है। तो जैसे किसी के भी बारे में पता चले कि कोई बीमार है, इमीडिएटली थॉट क्रिएट करें, परफेक्ट हेल्दी बॉडी, परमात्मा का सुरक्षा कवच उनके चारों तरफ है। जैसे ही समाचार मिले उनका ऑक्सीजन 80 डिप हो गया है, जो जो करना है वो बताना, अंदर से थॉट, आप सेफ हैं, आप सुरक्षित हैं, आपका लंग्स परफेक्ट है, आपका oxygen nine. Keep radiating blessings, keep radiating these thoughts and blessings. आपकी प्रोग्रामिंग होती रहेगी, ये वाइब्रेशन फैलती रहेगी। नहीं तो एक का ऑक्सीजन डिप होता है, हजारों का मन डिप हो जाता है, और मन डिप होकर हजारों बोलते हैं वो कॉम्प्लिकेटेड है, क्राइसिस है, कोलैप्स हो रहा है। अब इतने लोग बोलेंगे कोलैप्स हो रहा है, क्राइसिस है, तो वो व्यक्ति उसमें से कैसे निकलेगा? तो we have to enhance healing. हमें हीलिंग को बढ़ाने के लिए अपनी सोच का, सही सकारात्मक सोच का, दुआओं और मेडिटेशन की ब्लेसिंग्स का बहुत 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 बड़ा सहयोग देना है। इसलिए जो डॉक्टर मोहित भैया ने लाइन कही वो बहुत इंपॉर्टेंट है। सेवा सिर्फ वो नहीं करेंगे जो बाहर हैं, वो तो कर ही रहे हैं, उनका तो हम कितना शुक्रिया करें, लेकिन घर पे बैठे हरेक अपने हर संकल्प से, बोल से, कर्म से, तन मन धन से हम सेवा पर हैं। जब 130 करोड़ का देश सारे सेवा पर हो जाएंगे ना, तो असंभव संभव होता है। Blessings make impossible possible. So, और ये वाली तो इम्पॉसिबल बात भी नहीं है, अभी अभी हमने सुना, वो तो जाना तो है ही, लेकिन हम उसकी स्पीड को बढ़ा देंगे कि हम जल्दी पॉसिबल करेंगे, हम मिरेकल्स क्रिएट करेंगे by using the power of collective vibrations, collective मनोस्थिति। इसका हमें बहुत बहुत ध्यान रखना है। तो जिन्होंने अभी तक मेडिटेशन नहीं सीखा है, इस समय सीख लीजिए।
सीख लीजिए। आपको इस प्रोग्राम के एंड पे एक ईमेल आईडी मिलेगा, फोन नंबर मिलेगा। आप जहाँ भी रहते हैं, आपके नज़दीक मेडिटेशन सेंटर्स हैं, अगर आप ऐसी जगह पर हैं जहाँ आप जा सकते हैं तो आप जाइए, और नहीं तो बिल्कुल घर पर सेफ रहकर आप इस ईमेल या फोन नंबर पर मैसेज भेजिए और आपको कनेक्ट करवाया जाएगा कि आप कहाँ ऑनलाइन मेडिटेशन कर सकते हैं। जब कुछ भी अपने कंट्रोल में ना हो ना, तो दो ही शक्तियां यूज करनी है, ईश्वरीय शक्ति और आत्मिक शक्ति। ये दो शक्तियों को यूज करके संकल्प से सृष्टि, सृष्टि को अपने परिवर्तन करना ही है एंड हम सबने मिलकर ये करना ही है। विजय हमारे लिए निश्चित है। डॉक्टर हमें बता रहे हैं विजय निश्चित है। जब डॉक्टर कह रहे हैं कि विजय निश्चित है तो डाउट का तो कोई क्वेश्चन ही नहीं आता, तो विजय तो हमारे लिए निश्चित है ही। शुक्रिया।